Hello and welcome to our channel P M W I S. I am Prem Kumar. देखिए दोस्तों, आप लोग अच्छे होंगे ये मैं उम्मीद करता हूँ। आप लोग देखिए यहाँ पे हम लोग शेड्यूल तक डिस्कस कर लिए थे और यहाँ पे हम लोग का प्रियम्बल से डिस्कशन होगा, ये हम लोग सिटीजनशिप तक करेंगे, फिर आपको फंडामेंटल राइट से ये बड़ा टॉपिक्स है तो हम लोग वहाँ से अलग से फिर डिस्कस करेंगे। यहाँ पे प्रियम्बल से डिस्कस करने से पहले आप लोगों को ये मैं थोड़ा सा ये जैसे कि पहले मैं पढ़ाया हूँ उसका एक ओवरव्यू दे देता हूँ कि किस किस तरह से एक्ट आया था। बहुत लोग को याद करने में प्रॉब्लम आ रही थी तो उसके लिए हम लोग इसको लेकर आए हैं। देखिए सबसे पहले मैं एक चीज़ क्लियर कर दूँ, इसमें जो प्रियम्बल से हम लोग डिस्कस करेंगे ना, ये आपको यहाँ से, तो इसमें मैं बहुत कुछ एक्स्ट्रा भी बताऊँगा। ये चीज़ तो आप लोग पढ़ ही लेंगे, इसमें वही चीज़ दिया गया है जो क्वेश्चन पूछा गया है या थोड़ा सा कुछ चीज़, लेकिन जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो मैं अपने जैसे लक्ष्मीकांत का नोट्स हो गया या मैं अपने नोट्स जहाँ से भी पढ़ा हूँ उसको ऐड कराने का प्रयास करूँगा, ठीक है। या आप लोग अपने नोट्स एक बार रिवाइज कर लीजिए। देखिए तो जो ये आपका एक्ट आता है ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, तो सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट आता है, इसको ध्यान रखिएगा। ये सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट आता है। देखिए मैं पहले आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ, ये सब याद करने का ठीक बता रहा हूँ। उसके बाद सत्रह सौ छियासी का अमेंडमेंट एक्ट आता है, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अठारह सौ तेरह के बाद चार्टर एक्ट जो आता है ना, फिर बीस साल बाद, फिर बीस साल बाद, ये सब इंपॉर्टेंट है। फिर अठारह सौ अंठावन में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आती है, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई ना उसके बाद। फिर अठारह सौ इकसठ में इंडियन काउंसिल एक्ट आती है, ठीक है। फिर बानवे में भी काउंसिल एक्ट आती है, ये ध्यान रखना है। फिर यहाँ से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट चालू हो जाती है उन्नीस सौ नौ से, बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ उन्नीस में, फिर उन्नीस सौ पैंतीस में, ये सब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में इंडिया का इंडिपेंडेंस एक्ट आता है, आज़ादी मिल जाती है चौदह अगस्त की रात को, जो पंद्रह अगस्त को हम लोग मनाते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें जो है ना सत्रह सौ तिहत्तर का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया, उसमें हम लोग का सुप्रीम कोर्ट कलकत्ता में बनता है, फोर्ट विलियम वाला कॉलेज जो है सत्रह सौ चौहत्तर में, उसके सर एलिजा इम्पे पहले अध्यक्ष भी होते हैं, इसको ध्यान रखना है। चौरासी में जो है ना आपको बोर्ड ऑफ कंट्रोल और board of director, court of director, ये सब अलग कर दिया जाता है। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो है ये कमर्शियल फंक्शन और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कंट्रोल जो है आपको पॉलिटिकल फंक्शन देख रहे थे। ये सब हम लोग कराए हैं, बस इसको रिवाइज कराना है। सत्रह सौ छियासी का अमेंडमेंट छोड़ दीजिए। तेरह में जो आता है आपको क्या बोलते हैं चार्टर एक्ट, तो उसमें होता है ना कि मोनोपोली जो कंपनी का रहता है उसको ख़त्म किया जाता है, लेकिन चाय और चाइना के साथ ट्री मतलब कि व्यापार करना, इसको भी रहने दिया जाता है। इसको आप ख़त्म किया जाता है तैंतीस वाले एक्ट में, ठीक है। आपको बताना है कि तैंतीस वाले एक्ट में क्या गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनते हैं, क्या गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ये बताइएगा। और आपको वायसराय को बनते हैं कि अठारह सौ अंठावन में आकर governor general of India viceroy बनते हैं, कौन कैनिंग है, कब बनते हैं, और विलियम बेंटिंक कौन बनते हैं, ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनते हैं क्या, और गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन बनते हैं, ठीक है, इसको बताना है, हेस्टिंग्स बनते हैं क्या, और कब बनते हैं गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, ये बताना है, ठीक है। अठारह सौ तिरपन का भी चार्टर एक्ट आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद अठारह सौ इकसठ में, बानवे में, ठीक है, डिस्कशन करने का बजट पे अधिकार कब दिया गया ये बताइएगा आप लोग, हम लोग सब डिस्कस कर चुके हैं। उन्नीस सौ नौ में मुस्लिम के लिए रिप्रेजेंटेशन आया, जहाँ से हम लोग को मतलब कि इंडिया का पार्टीशन का शुरुआत मतलब कि यहीं से माना जाएगा जब ये आया। उन्नीस सौ उन्नीस में और लोगों को मतलब कि दिया गया आपको सेपरेट इलेक्ट्रोड, ठीक है। और उन्नीस सौ उन्नीस में डायआरकी आ गया, कहाँ पे डायआरकी आ रहा है, प्रोविंस पे। फिर बाद में उन्नीस सौ पैंतीस में ये डायआरकी प्रोविंस से हटाकर सेंटर पे आ जाती है डायआरकी।
द्वैत शासन जिसको बोलते हैं, ट्रांसपोर्ट और रिजर्व लिस्ट में जो बांटा जाता है, सब हम लोग डिस्कस किए हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी वगैरह होता है। तो चलिए यहाँ से हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं प्रियम्बल में। देखिए प्रियम्बल को आइडेंटिटी कार्ड बोला जाता है, जिसे कोई भी आप बुक खोलते हैं ना उसका प्रीफेस दिया रहता है, वही है प्रियम्बल, ठीक है। ये आइडेंटिटी कार्ड एन ए पालकीवाला के द्वारा बोला गया था। इसमें जो है ना हमारे जो संविधान सभा था उसके द्वारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो लाया गया था उसी बेसिस पे जवाहरलाल नेहरू के जो द्वारा लाया गया था, इसको मेन ऑब्जेक्टिव बोला जाता है। आपको बताना है कि प्रियम्बल में अमेंडमेंट हो सकता है कि नहीं, ये सब आगे क्वेश्चन मिलेगा तो हम लोग देख लेंगे। सोर्स ऑफ अथॉरिटी इसका इंपॉर्टेंस है, इसमें लिबर्टी इक्वालिटी फ्रेटर्निटी जस्टिस के बारे में सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल सब दिया गया है। और बताना है लिबर्टी इक्वालिटी और फ्रेटर्निटी किस हम लोग रिवोल्यूशन से लिए हैं। ये प्रियम्बल को अडॉप्ट करने का डेट छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास है दोस्तों, ठीक है। और इनेक्ट कब आता है तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो देखिए यहाँ पे आप लोग ये सब थ्योरी पढ़ लीजिएगा, बताइएगा अगर कराना हो तो थ्योरी हम लोग करा देंगे। डायरेक्ट हम लोग केशवानंद भारती केस वगैरह सब हम लोग क्वेश्चन के थ्रू इसको डिस्कस करने का प्रयास करेंगे, जहाँ जरूरत लगेगा वहाँ मैं बताने का प्रयास करूँगा। देखिए क्वेश्चन नंबर वन से बोला जा रहा है, देखिए बी आर अंबेडकर इसको क्या बोले थे, ये बोले थे कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना एक पायस पेपर है, पायस पेपर। देखिए we the people of India यहीं से स्टार्ट होता है। अगर आप कभी प्रियम्बल को देखो बुक वगैरह में देता है कहीं पे भी, तो ये बोला है कि solemnly resolve to constitute India into a sovereign socialist secular democratic republic and to secure to all its citizen justice, social, economic, political, liberty of thought, expression and belief, faith, worship. Equality किस किस किसमें में देखिए अमंग देम ऑल, स्टेटस और अपॉर्चुनिटी का यहाँ पे इक्वालिटी होना चाहिए, fraternity, dignity of all individual को यहाँ पे एश्योर करना है, यहाँ पे इंटीग्रिटी, यूनिटी, नेशन को बरकरार रखना है। बोला है कि ये जो चीज़ है ना, x do hereby adopt enact and to our self this constitution, मतलब कि कब अडॉप्ट कर रहे हैं यही पूछा जा रहा है, घुमाकर पूछा है। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अडॉप्ट कर रहे हैं, बस बात खत्म। We the people of India से स्टार्ट होता है, ठीक है। इनेक्ट कब होता है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जाकर इनेक्ट होता है, मतलब कि लागू होता है जब रिपब्लिक हम लोग का देश होता है। ये चीज़ बताना है। देखिए what was the constitution का मैं पूछ रहा हूँ, कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट कर लें छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन ये देख सकते हैं उन्नीस सौ पचास में जाकर लागू होता है। और इसी दिन ये हम लोग अपने ये क्या बोलते हैं प्रियम्बल में ये चीज़ बोलते हैं। What was the exact constitutional status of India republic on छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जब हुआ था उस समय ये क्या था। तो ये देखिए यहाँ पे हम लोग देख रहे थे ना अभी सोशलिस्ट सेकुलर इंटीग्रिटी, ये जो वर्ड देख रहे थे यहाँ पे सेकुलर और ये सोवरेन नहीं, सोवरेन नहीं सोशलिस्ट, और यहाँ पे नीचे जो एक इंटीग्रिटी वर्ड मिला था आपको, ये, ये सब जो है देखिए यहाँ पे मैं हाईलाइट कर देता हूँ। इंटीग्रिटी हो गया, सॉरी ये हैंग कर रहा है लैपटॉप थोड़ा, यहाँ पे देखिए इंटीग्रिटी वर्ड हो गया, और ये जो यहाँ पे दिया गया था सोवरेन सोशलिस्ट, ये जो तीनों वर्ड है ना बयालीसवां अमेंडमेंट एक्ट उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था, ठीक है। तो उस समय ये नहीं था, तो उसको अगर हटा देते हैं आप ये सोवरेन सोशलिस्ट को, तो क्या हो जाएगा, secular democratic republic, secular democratic republic. तो देखिए सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ये आंसर हो जाएगा हम लोग का बी वाला। यूपीपीसीएस में कितना बार आया देख सकते हैं। अब नेक्स्ट है यहाँ पे अभी पूछा जाएगा तो वो भी है सोशलिस्ट सेकुलर और इंटीग्रिटी तो है ही, बाद में देख लीजिएगा। बोला है कि एग्जैक्ट कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस वही सेम चीज़ है, ये पूछ मतलब कि आईएएस में भी पूछा हुआ है, देख सकते हैं पहले यूपीपीसीएस में फिर तो यही फायदा है घटना चक्र लगाने का, चीज़ें रिपीट होती है। The mind of the makers of the constitution of India is reflected in which of the following. तो जो कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने वाले थे ना, उनका दिमाग या उनका क्या सोच था, ये चीज़ कहाँ पे रिफ्लेक्ट होता है, तो प्रियम्बल में ही रिफ्लेक्ट होता है। इसको आइडेंटिटी कार्ड एन ए पालकीवाला के द्वारा बोला गया था, ठीक है। अब देखिए how many types of justice, liberty, equality और फ्रेटर्निटी, ये हम लोग यहाँ पे in order they have been mentioned in the preamble of the constitution of India. तो देखिए जस्टिस का बात किया जाए ना, तो ये तो हम लोग सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल ऐसी ट्रिक से याद करते हैं। तो सोशल, सोशल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, तो तीन से स्टार्ट होगा। देखिए तो कहाँ से तीन है, तो पहले ही क्वेश्चन बन जाएगा। एमओ कौन, देखिए के एम मुंशी जो है ना, प्रियम्बल को क्या बोलना है, political horoscope, horoscope of the constitution K M Munshi के द्वारा। इस चीज़ को आप लोग नोट डाउन भी कर सकते हैं दोस्तों। हॉरोस्कोप कौन बोल रहे हैं, के एम मुंशी जी बोल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, देखिए तीन टाइप का बोला मैंने, just three types of justice और पांच टाइप का लिबर्टी होता है, ये ध्यान रखना है। दो टाइप का इक्वालिटी क्या था, एक स्टेटस एक अपॉर्चुनिटी, और यहाँ पे देख सकते हैं एक तरफ का भाईचारा पैटर्निटी दिया गया है, ये ध्यान रखना है। और पांच टाइप का लिबर्टी कौन कौन सा है, तो देखिए लिबर्टी में आपको किस किस चीज़ का दिखा था, फेथ का था, ये इसमें देख लीजिए, ये पढ़ लीजिएगा तो आपको क्लैरिटी हो जाएगी। यहाँ पे इसमें, इसमें भी दिया होगा, क्या बोलते हैं, एक्सप्लेनेशन तो दिया ही होगा। देखिए in the context of preamble of Indian constitution देखा जाए तो क्या चीज़ करेक्ट है, तो देखिए रिपब्लिक माना पहले कि सोवरेन सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक था। देखिए पहले सोवरेन, ये प्रियम्बल जब पढ़ते हैं ना तो उसको बोला है, तो पहले सोवरेन सोशलिस्ट सेकुलर ये टाइप का था ना, सेकुलर पहले आ रहा था ना, फिर डेमोक्रेटिक बाद में आता है, रिपब्लिक बाद में आता है। तो देख लीजिए डी में है sovereign socialist secular democratic republic, तो जो हम लोग अभी पढ़े यहाँ पे उसको, तो वही चीज़ दिया जा रहा है। देख सकते हैं प्रियम्बल जो है बयालीसवां अमेंडमेंट उन्नीस सौ छिहत्तर से ऐड किया गया था, क्या क्या सोवरेन सोशलिस्ट जो वर्ड जोड़ा गया था, ये दो वर्ड सॉरी सोशलिस्ट और सेकुलर जोड़ा गया था, ये सोवरेन तो पहले से था, संप्रभु जिसको हिंदी में बोलते हैं, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। और ये देख सकते हैं the word people is not mention in the preamble of Indian constitution, peoples ये चाइना में ये जोड़ा गया, तो D is the correct answer था, ठीक है। अब यहाँ पे आइएगा तो बोला है कि करेक्ट मेंशन कौन कौन सा है, सेम वही क्वेश्चन आ गया, तो इसको हम लोग जल्दी कर लेंगे। Sovereign socialist secular democratic republic of India. अब देखिए यहाँ पे जो जस्टिस का बात किया गया ना, कौन सा है, सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल। लिबर्टी का जहाँ सब बात करिएगा तो थॉट का है, एक्सप्रेशन का है, बिलीफ का है, फेथ का है, वर्शिप का है। मतलब आपके सोच का भी आज़ादी है, आप किसी चीज़ को एक्सप्रेस कर इसके भी आज़ादी है, आपको विश्वास का आज़ादी है। फेथ और बिलीफ में क्या अंतर है ये बताइएगा। वर्शिप पूजा करने का अधिकार है, तो फ्रीडम वाला हम लोग राइट टू फ्रीडम जो डिस्कस कर रहे थे ना, आगे भी मिलेगा जब हम लोग फंडामेंटल राइट वगैरह देखेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं इक्वालिटी किस पे, स्टेटस और अपॉर्चुनिटी पे है। और फ्रेटर्निटी देखिए एक ही सबको है, डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल, ठीक है। और नेशन का यूनिटी और इंटीग्रिटी दोनों को बात किया गया है। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हम लोग अडॉप्ट कर रहे हैं।
In which form is India declared in the preamble of Indian constitution, किस रूप में फॉर्म में इंडिया ने अपने आप को प्रियम्बल में डिस्क्राइब किया है? तो हम लोगों ने देखा था सोवरेन सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। तो देखिए कुछ वर्ड हैं यहाँ पे, चार वर्ड दिया गया, आप लोग देख सकते हैं क्या क्या है, बोला गया कब जोड़ा गया है, कब कब कैसे जोड़ा गया है, तो आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे पहले जो है ना सोवरेन, फिर आपको सोशलिस्ट, फिर आपको यहाँ पे सेकुलर, फिर डेमोक्रेटिक बाद में आता है, फिर रिपब्लिक आता है। वही चीज़ को बार बार घुमा कर पूछा जा रहा है। ये बीपीएससी में पूछा गया, पहले यूपीपीसीएस में आया है। देख सकते हैं कितना सारा क्वेश्चन का कलेक्शन हम लोग आपके साथ ला रहा है। तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, आप लोग के लिए इतना मेहनत किया जा रहा है तो लाइक करने में तो पैसा भी नहीं लगता है ना, तो आप लोग कंटेंट को पसंद कर देंगे तभी हम लोग आगे का कंटिन्यू करेंगे, तो इसलिए ध्यान रखिएगा। जो सोशलिस्ट वर्ड का एक्सप्रेशन है वो इंट्रोड्यूस किया प्रियम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में किस अमेंडमेंट एक्ट से, तो हम लोग देखा था बयालीसवां अमेंडमेंट एक्ट से सोशलिस्ट, सेकुलर, इंटीग्रिटी, तीन वर्ड आया था। इसको रट जाइए, कितना बार देखिए पूछा जाता है, ठीक है। और ये जो हम लोग घटना चक्र का पूर्वावलोकन जो हिंदी इंग्लिश दोनों में पीडीएफ करा रहे हैं, अगर ये पिक्टोरियल वाला देखना हो तो कमेंट में लिंक मिल जाएगा, जरूर देखिएगा आप लोग, या प्लेलिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं। और हम लोग केमिस्ट्री का जो है ना, साइंस का यहाँ पे थ्योरी थ्योरी हम लोग करा रहे हैं, जो मतलब कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। यहाँ पे तो हम लोग क्वेश्चन के थ्रू कर रहे हैं, वहाँ पे अगर आप नहीं पढ़े हो अच्छा से तो वहाँ से आप लोग कर सकते हैं। तो ठीक है, ये देख सकते हैं। Which are the following inserted in the preamble of constitution बयालीसवां अमेंडमेंट एक्ट से, तो सोशलिस्ट, सेकुलर और एक इंटीग्रिटी वर्ड भी था। तो इस तरह से देखिएगा, सेकुलर, सोशलिस्ट और इंटीग्रिटी, ये सब बयालीसवां अमेंडमेंट एक्ट से आया हुआ है। इंडिया को एक सेकुलर स्टेट बनाया कौन बोलता है, तो ये आपको प्रियम्बल बोलता है क्या, तो हाँ बी नंबर में प्रियम्बल दिया होता है। ये प्रियम्बल में ही हम लोग ये सेकुलर वर्ड का ये किए हैं। आप लोग बताना है ना, ये धर्मनिरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष, हिंदी में दो वर्ड होता है लेकिन यहाँ पे एक ही वर्ड होता है, तो बताना है धर्मनिरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष में क्या अंतर होती है, ठीक है। और वेस्टर्न का सेकुलरिज्म और इंडिया का सेकुलरिज्म कैसे डिफरेंस है, ये सब मेंस का पर्सपेक्टिव है, इसमें ज़्यादा लंबा नहीं खींचेंगे हम लोग। Added to preamble forty second amendment act, India को एक सेकुलर स्टेट बनाता है। Which one of the following word is not included in preamble of constitution, उन्नीस सौ पचहत्तर में कौन सा जोड़ा नहीं गया था, देखिए तो नहीं था, तो ये उन्नीस सौ छिहत्तर में आ रहा है ना इंटीग्रिटी वर्ड, तो बस यहाँ पे अभी हम लोग देखा इक्वालिटी कितना मतलब कि टाइप का देना था, दो टाइप का देना था, ठीक है। फ्रेटर्निटी क्या था, एक ही था, सभी को मतलब कि डिग्निटी मेंटेन किया जाए, और स्टेटस और अपॉर्चुनिटी पे इक्वालिटी देना था। और तीन प्रकार का जस्टिस था क्या, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। और आपको इक्वालिटी कितना था ये बताइएगा, सॉरी इक्वालिटी तो दो था, एक और था ना आपको क्या था उसको बताइए जल्दी से रिकॉल करिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे which of the following words have been added to the preamble by, तो ये कौन कौन सा ऐड किया था, सोशलिस्ट, सेकुलर और इंटीग्रिटी। तो एक और तीन अभी इसमें है, तो बस उसको मारिए, आगे बढ़िए। यहाँ पे प्रियम्बल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पे बोला जा रहा है, तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, चार स्टेटमेंट दिया गया, पढ़िए, फिर उसको वीडियो को पॉज करके पहले जवाब सोचने का प्रयास करिए ताकि आपका एक्सरसाइज हो, फिर आंसर देखिए और एक्सप्लेनेशन सुनिए। इस क्वेश्चन को देखने से पहले यहाँ पे आपको जो यहाँ पे मैं बता रहा था, उसको हम लोग थोड़ा सा देखते हैं। जैसे लिबर्टी का बात किया गया प्रियम्बल में, तो जस्टिस तो हम लोगों ने देख लिया तीन टाइप का है, social, economic, political, ACP trick से। लिबर्टी को कितने टाइप का दिया गया है, देखिए इक्वालिटी को भी हम लोग देख लिया, स्टेटस और आपको अपॉर्चुनिटी के दो बेसिस पे दिया गया है। और आपको एक और था फ्रेटर्निटी, एक ही टाइप का दिया गया था। और लिबर्टी को हम लोग देखते हैं पाँच टाइप का कौन कौन सा था, तो एक था फेथ, एक था आपको बिलीफ, दोनों दिया हुआ था, और फिर था आपको वर्ष से पूजा करने का अधिकार, और एक था सोचने का और एक्सप्रेस करने का। तो ये जो है ना पांच को आप लोग याद करिएगा, लिबर्टी वाला चीज़ ये आपको दिया गया है किसमें, आपको प्रियम्बल में। हॉरोस्कोप कौन बोले थे, के मुंशी के द्वारा बोला गया था। तो ये चीज़ है। अब देखिए प्रियम्बल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बोला है, कौन सा इसमें से करेक्ट हो रहा है, तो बोला है कि ऑब्जेक्टिव जो रिजोल्यूशन है ना प्रियम्बल के लिए लाने के लिए प्रस्ताव जवाहरलाल नेहरू ने पहले बार मतलब रखा था, और फाइनली ये जो प्रियम्बल ही बना। पहले जो जवाहरलाल नेहरू का जो रिजोल्यूशन रखा गया वहीं जाकर प्रियम्बल बना, तो करेक्ट स्टेटमेंट है। इट इज नॉन जस्टिसिएबल, इस पर अभी हम होल्ड लगाते हैं क्या होता है justiciable, not justiciable, enforceable, non enforceable. It can not be amendment, ये ध्यान देना है। इसमें अभी हम लोग केस वगैरह देखेंगे। Preamble can not override the specific provision of the constitution. देखिए ये बात सही है, मान लीजिए कुछ स्पेसिफिक प्रोविजन हम लोग आगे जाकर दे रहे हैं जो कि, तो उसको ओवरराइड नहीं करेगा, ठीक है। अब प्रियम्बल ही ओवरराइड करेगा तो सारा चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन एक ही प्रियम्बल नहीं हो जाएगा, तो ये तो मतलब कि आप देख सकते हैं। लेकिन तीसरा जो स्टेटमेंट है कैन नॉट बी अमेंडमेंट, ये गलत है। इसको अमेंड करने का बात आया है केस में, हम लोग देखते हैं। तो तीसरा ऑप्शन एलिमिनेट करिए, देखिए तीसरा है गलत काटिए, तीसरा है गलत काटिए, तो वन टू एंड फोर ये करेक्ट है। देखिए टू में क्या बोला है, नॉन जस्टिसिएबल, तो सही बात है। अगर प्रियम्बल में कि किसी चीज़ का आपका हनन होता है तो आप ऐसा नहीं कि सीधे पहुंच जाएंगे कोर्ट, ठीक है। आपका फंडामेंटल राइट जो मेंशन है उसके लिए आप जा सकते हैं कोर्ट, वो आपको इनफोर्सेबल है, अगेंस्ट द स्टेट आपको अधिकार मिला है, तो सुप्रीम कोर्ट में जाइएगा तो वो सरकार के विरुद्ध सुप्रीम कोर्ट एक्शन लेगी, ठीक है, या किसी के भी जिसके विरुद्ध आप कर रहे हैं फंडामेंटल के राइट के लिए वायलेशन का ये आप केस, तो वो चीज़ है। तो ये भी नॉन जस्टिसेबल होता है। और जवाहरलाल नेहरू का जो ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन था उसी जाकर बाद में प्रियम्बल बनता है, आइडेंटिटी कार्ड एन पालकीवाला के द्वारा जो बोला जाता है ये है। देखिए अमेंड करने का जो बात है ना, अमेंड करने का बात आया था, कैसे आया था तो इसको मैं बताता हूँ। देखिए it can be amendment, first amendment तो हम लोग अभी देख लिया ना, बयालीसवें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट उन्नीस सौ छिहत्तर नाइनटीन सेवेंटी सिक्स से सोशलिस्ट सेकुलर इंटीग्रिटी, जब अमेंडमेंट नहीं हो पाएगा तो ये वर्ड जुड़ा कैसे, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है। केशवानंद भारती केस जो है ना उन्नीस सौ तिहत्तर में, कब आया था उन्नीस सौ तिहत्तर की छिहत्तर, ये बताइए। तो उसके बाद से ये बोला जाने लगा कि इसको भी हम लोग अमेंड कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक क्लॉज जोड़ा गया था कि इसके बेसिक स्ट्रक्चर को, ये जो प्रियम्बल है उसको हम लोग अमेंड नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन तेरह दिसंबर ग्यारह उन्नीस सौ छियालीस को ये किया गया था। आपको बताना है नौ दिसंबर, ग्यारह दिसंबर, तेरह दिसंबर। नौ दिसंबर को तो मीटिंग स्टार्ट होता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। सच्चिदानंद सिन्हा पहले इसके टेम्प्रेरी प्रेसिडेंट बनते हैं, ग्यारह दिसंबर को परमानेंट प्रेसिडेंट राजेंद्र प्रसाद बनते हैं। जस्ट दो दिन बाद फिर यहाँ देखिए दो दिन का गैप है, तेरह दिसंबर को ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा लाया जाता है, जो कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली एक्सेप्ट कर लेती है इसको अनयूनिमसली, और बाद में यहीं जाकर प्रियम्बल बनता है, ठीक है। कब एक्सेप्ट किया जाता है, बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। और ये देखिए फाउंडेशन प्रियम्बल रखता है। और केशवानंद भारती केस में क्या बोला गया था, देखिए प्रियम्बल जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन का एक मतलब कि पार्ट है, ये देखिए preamble of the constitution can be used to explain the ambiguous areas of the constitution. देखिए अमेंडमेंट भी किया जा सकता है, बयालीसवां अमेंडमेंट किया भी जा चुका है, कितनी बार अमेंडमेंट हो चुका है ये बताइएगा, क्या इसके बाद हुआ है कि नहीं। सोशलिस्ट सेकुलर इंटीग्रिटी वर्ड जोड़ा गया था और नॉन जस्टिसेबल है, इसका मतलब है कि इसका प्रोविजन जो है ना can not be enforce in a court of law. ठीक है, ये क्यों बोला है, देखिए अगर मान लीजिए जैसे हम लोगों ने अभी बताया आपको फ्रेटर्निटी टाइप का कुछ चीज़ें था, तो मान लीजिए उसका हनन हो रहा था, आप कोर्ट चले जाइएगा क्या, या तो वो नहीं है। कुछ चीज़ हैं जो कि अलग से मेंशन है तो वो है, लेकिन ये इनफोर्सेबल नहीं है, नॉन जस्टिसेबल है। ठीक है, legal nature of the preamble of the constitution, तो लीगल नेचर क्या है, तो देखिए इनफोर्सेबल नहीं है कोर्ट ऑफ लॉ में, जैसे कि डीपीएसपी ये इनफोर्सेबल नहीं है, उसी तरह से प्रियम्बल ये आपको इनफोर्सेबल नहीं है। प्रियम्बल जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन का कैसे कब अमेंड हुआ था, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से मॉडिफाइड करके दिया गया था, इसके बाद अमेंडमेंट हुआ है कि नहीं बताइएगा। उसमें देखिए ये सब चीज़ें चेंज हुआ था, तीन वर्ड जो जुड़ा था हम लोगों ने बता दिया था। और जो यूनिटी ऑफ द नेशन जो टर्म था ना, उसकी unity and integrity of nation किया गया, केवल यूनिटी पहले था, इंटीग्रिटी वर्ड यहीं जोड़ा गया था, सोशलिस्ट सेकुलर जोड़ दिया गया था, तीन वर्ड याद रखिएगा त्रिनेत्र से। सोशलिस्ट वर्ड जो अमेंड किया गया था ये जल्दी करेंगे, ये सब रिपीटेड है। सोशलिस्ट और ये वर्ड कब ये जोड़ा गया है तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से। फर्स्ट वाले अमेंडमेंट एक्ट से कौन सा आता था, वो लैंड रिफॉर्म वगैरह आता था, तो देख लीजिएगा, हम लोग पहले किए थे, रिकॉल करते चलिएगा। प्रियम्बल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अडॉप्ट करते हैं, उस समय क्या चीज़ ये इसमें नहीं था, तो देखिए जो बाद में जुड़ा होगा उन्नीस सौ छिहत्तर में जुड़ा, इंटीग्रिटी जो है, ठीक है, सोशलिस्ट सेकुलर इंटीग्रिटी ये तीनों बाद में जुड़ता है, तो ये नहीं थे, और रिपब्लिक तो पहले से था, तो ये आंसर हो जाएगा। सेकुलर वर्ड जो है यहाँ पे इंसर्ट किया गया प्रियम्बल में, तो किस अमेंडमेंट एक्ट से, तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से। बोला है कि कॉन्स्टिट्यूशन का गोल देखिएगा तो to secure assure all of its citizen, तो जितना भी नागरिक है ना उसके मतलब कि सिक्योर करना, किस चीज़ को सिक्योर करना, तो उसका देखिए जस्टिस है सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल, तो इसको आपको करना है। लिबर्टी थॉट और एक्सप्रेशन का करना है, पांच टाइप का हम लोगों ने देखा था, ये भी सही है। इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी भी करना है, डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल जो आप लोगों ने देखा था उसको भी करना है। फ्रेटर्निटी था कि क्या था बताइएगा, तो ये सारा चीज़ करेक्ट है इसमें जहाँ तक देखिएगा। तो देखिए all of the above UP PCS lower में पूछा हुआ है। आगे देखते हैं दोस्तों, प्रियम्बल जो है यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं क्या क्या काम करता है। डिग्निटी ऑफ इंडिविजुअल और unity of the integrity of nation को भी मेंटेन करने का बात करें। एसर्शन रीजन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपीएससी में आया होगा, हो सकता है। इंडिया जो है एक sovereign socialist secular democratic republic है, ये सब उन्नीस सौ छिहत्तर के अमेंडमेंट एक्ट से आ चुका है। It was substituted by the forty second amendment act, ये देखिए सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, तो क्या इसको सब्सटीट्यूट किया गया था, तो सही तो बात है, ये सोवरेन डेमोक्रेटिक यहाँ जो था ना सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, तो इसको सोवरेन के बाद सोशलिस्ट और सेकुलर जोड़ दिया गया, इंटीग्रिटी नीचे जोड़ा गया है यूनिटी के बाद, तो ये एक्सप्लेनेशन भी करता है, दोनों करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये पढ़ सकते हैं आप लोग।
बोला है कि इंडिया के जो पीपल हैं उनके पास सोवरेनिटी है, संप्रभुता, because the preamble of the constitution begin with the word. किस वर्ड से स्टार्ट होता है प्रियम्बल? तो बोलता है we the people of India. तो यही बोलता है कि मतलब हम लोग प्रियम्बल में ये बोल रहे हैं कि हम ही लोग हैं, भारत के जो लोग हैं हम, मतलब सब लोग के लिए बोला जाता है। तो पब्लिक का यहीं पे सोवरेनिटी मिल जाता है, ऐसा नहीं कि जो नेता है या जो सरकार है उसका नहीं बोला जाता है। तो पीपुल में ही ये पावर वेस्ट है, क्योंकि पीपुल ही चुन के भेजती है, भले वो जिस भी सरकार को खराब या अच्छा चुने, तो यही चीज़ बोला जा रहा है। सोवरेनिटी जो है इंडिया के पीपुल के पास है, क्योंकि we the people of India से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट होता है। ये बहुत ही बड़ा वर्ड है। देखिए तो ये स्टार्ट किसमें है? प्रियम्बल में है। All individual are fully and equally human. तो ये जो है आपको किस चीज़ को प्रिंसिपल बोला जाता है? यूनिवर्सलिज्म। देखिए वसुधैव कुटुंबकम जानते होंगे, उस तरह से सभी जो इंडिविजुअल है ना वो सब एक दूसरे के मतलब कि बराबर है, कोई भी बड़ा छोटा नहीं है। ये यूनिवर्सलिज्म का एक कंसेप्ट है। देखिए सोशलिज्म में क्या है ना कि बेटरमेंट ऑफ सोसाइटी के लिए किया जाता है, ये देखिएगा। और ये सब तो आप लोग मतलब कि थोड़ा टर्म लंबा हो जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। कोई भी पर्सन जो है ना यहाँ पे उसको ह्यूमन राइट दिया गया, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, यूनिवर्सलिज्म यही बोलता है। Which among the following is the correct explanation of the term secular in India. तो इंडिया में जो सेकुलर वर्ड है ना उसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन क्या है, मैंने पूछ रहा था ना, तो वहीं सेकुलर का मतलब क्या होता है? धर्मनिरपेक्ष बोलते हैं तो क्या मतलब धर्म को मानना है कि नहीं मानना है, कि धर्म में इंटरफेयर नहीं करना है, यही चीज़ पूछा जा रहा है। ठीक है, देखिए इंडिया हैज़ मेनी रिलीजन, तो क्या इसका मतलब है कि सेकुलर? तो नहीं। इंडिया हैव रिलीजन फ्रीडम, तो क्या हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा रिलीजन पे फ्रीडम है क्या, उसको बोलेंगे क्या? ये तो फंडामेंटल राइट में है। Following the religion depends upon the will of the individual, क्या जो भी आदमी है अपने ही अनुसार वो अपना रिलीजन को फॉलो कर सकता है, क्या इसको सेकुलरिज्म बोलता है, या कोई भी स्टेट का लिए रिलीजन नहीं होगा ये बोलता है। तो देखिए सी और डी थोड़ा सा क्लोज ऑप्शन लग रहा होगा, बताइए कौन सा है। तो देखिए ये जो है ना ये फ्रीडम है कि किसी भी आदमी को अपनी इच्छा अनुसार, तो ये फंडामेंटल राइट में आएगा। लेकिन सेकुलर का अगर मीनिंग देखा जाए तो इसका मतलब होता है ना कोई इंटरफेरेंस हम लोग रिलीजन में नहीं करेंगे, कोई भी हम लोग का अपना धर्म की ऑफिशियल नहीं होगा। जैसे कि आप लोग देखते हैं ना कि कोई कोई अपना धर्म बना के, जैसे पाकिस्तान क्या है अपना मुस्लिम धर्म, मुस्लिम कंट्री है कि नहीं, ये जब भी हिंदू कंट्री इंडिया नहीं मानता है, वो कोई भी धर्म नहीं मानता है, सेकुलर कंट्री बोलता है, ये ध्यान रखिएगा। Positive concept of secularism India अपनाया है, यही है। और निगेटिव कॉन्सेप्ट कहाँ पे है, तो वो है आपको इसमें वेस्टर्न सेकुलरिज्म है। इंडिया बोलता है कि कोई भी ऑफिशियल रिलीजन हम लोग का नहीं होगा, ठीक है। इक्वल ट्रीटमेंट रिलीजन सभी को या मतलब कि स्टेट को द्वारा देगा, लेकिन हम लोग का कोई धर्म नहीं होगा। तो जब कोई धर्म नहीं है तो सभी को हम लोग बराबर मानेंगे ना, जब किसी को स्पेसिफिक नहीं देंगे तो सभी हमारे नज़र में बराबर है। तो इस चीज़ को संविधान में हम लोग का पॉजिटिव कंसेप्ट लेकर चल रहे हैं, ठीक है।
Which of the following words is not mention in the preamble of the constitution, तो कौन सा वर्ड इसमें मेंशन नहीं है? देखिए सोवरेन है, डेमोक्रेटिक है, रिपब्लिक है। यहाँ पे फेडरल टर्म हमारे किसमें प्रियम्बल में मेंशन नहीं है, ठीक है। फेडरलिज्म का कंसेप्ट कहाँ से आया था आप लोग बताइएगा, क्या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 एक्ट से आया था क्या? हम लोग सब डिस्कस किए हैं, ये आप लोग पढ़ सकते हैं, ये पूरा प्रियम्बल लिख दिया गया है, कहीं पे भी फेडरल वर्ड नहीं है। देखिए which of the following words is not in the, और कौन सा है उसी से एलिमिनेशन से बन गया ना, नॉट इन द प्रियम्बल. तो देखिए सोशलिस्ट है, सेकुलर है, सोवरेन है, तो पब्लिक वेलफेयर नहीं है, तो इस तरह से बन जाएगा। कौन सा इसमें से लिबर्टी जो है ना नॉट, ये आपको इंसराइंड है या इम्बोडीड है प्रियम्बल ऑफ आपको कॉन्स्टिट्यूशन में। तो अभी हम लोगों ने बताया था लिबर्टी वाला, देखिए कौन सा था, फेथ था, बिलीफ था, यहाँ पे वर्शिप था, थॉट था, एक्सप्रेशन था, थॉट एक्सप्रेशन था वह, ये बिलीफ है और फेथ भी है, बिलीफ के साथ साथ एक्सप्रेशन है। लिबर्टी, इकोनॉमिक लिबर्टी, देखिए इकोनॉमिक लिबर्टी को नहीं डाला गया है, ये ध्यान रखना है आपको। प्रियम्बल जो है ना उन लोगों का लिबर्टी ऑफ थॉट के बारे में बताता है, एक्सप्रेशन, बिलीफ, फेथ ये बताता है, लेकिन इकोनॉमिक लिबर्टी को नहीं बताता है। बोल रहा है कौन सा मेंशन नहीं है प्रियम्बल में। तो देखिए जस्टिस के बारे में देखा जाए तो सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल तीन तो डिस्कस था ना। रिलीजियस जस्टिस हमारे संविधान में प्रियम्बल में, संविधान के प्रस्तावना में मेंशन नहीं है, ठीक है। इसमें से बोला है कौन सा ट्रू है प्रियम्बल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। देखिए सोशलिस्ट और सेकुलर ये प्रियम्बल के पार्ट नहीं थे जब हम लोग एक्सेप्ट किए थे, सही बात है। ये हम लोग कब एक्सेप्ट किया है, उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां अमेंडमेंट एक्ट से। और सब जो दिया गया है ना, देखिए ये जो है उन्नीस सौ सतहत्तर दे रहा है, उन्नीस सौ छिहत्तर में है, ये गलत है, पार्ट है अभी ये, तो ये भी गलत है, देख सकते हैं। Part of the Indian constitution has been describe the soul of the constitution. तो देखिए कौन सा पार्ट है कॉन्स्टिट्यूशन का जिसको कि हम लोग आत्मा बोलते हैं, ठीक है, क्या प्रियम्बल है, तो आप लोग बता सकते हैं। के एम मुंशी ने इसको क्या बोला था, हॉरोस्कोप, आत्मा बोल सकते हैं, जो कि ड्राफ्टिंग कमेटी के एक मेंबर थे। आप लोग बताना ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे, ये जो प्रारूप समिति था, क्या बी आर अंबेडकर थे क्या, तो बताना है। सुभाष कश्यप, देखिए if constitution is the body preamble is the soul, Subhash Kashyap भी बोले हैं, इनका भी बुक आता है पॉलिटी वगैरह में, बहुत ही अच्छा बुक है। और if the preamble is a foundation then the constitution is a structure और ए बिल्डिंग जिसपे कि संविधान खड़ा है, तो ये सब बोले थे Subhash Kashyap. B R Ambedkar has recognise the right to constitutional remedies. देखिए अब बी आर अंबेडकर का एक अलग सा ये पूछा जाता है, तो वो जो बत्तीस नंबर आर्टिकल है ना जिसमें रिट्स वगैरह कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज के बारे में बात करते हैं, वो आत्मा का कॉन्स्टिट्यूशन है, सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, ये बोले थे बी आर अंबेडकर, ये बत्तीस वाला आर्टिकल को। लेकिन आपको पर यहाँ पे देखिए ऑप्शन में दिया था क्या सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, तो यहाँ पे अगर डी पी एस पी है तो आप मार सकते हैं, लेकिन ये अगर बी आर अंबेडकर के बारे में डिस्क्राइब करें तो, लेकिन ये देखिए प्रियम्बल को ही माना गया है, तो के एम मुंशी जी के द्वारा हॉरोस्कोप बोला गया था, तो आप लोग ये देख सकते हैं।
Question is asked with respect to director B R Ambedkar, then in such case option D will be the correct option. अगर स्पेसिफिक पूछा जाए तो, अगर नॉर्मल पूछा जाए तो पूछा जा रहा है। देखिए preamble of the Indian constitution जिसको कि हॉरोस्कोप बोला जा रहा है, ये कौन बोले थे? तो सॉरी के एम मुंशी जी को द्वारा बोला गया, ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर थे। कौन जो है यहाँ पे सेक्रेट डॉक्यूमेंट बोला था आपको कॉन्स्टिट्यूशन को, तो बी आर अंबेडकर जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन को एक पवित्र आपको ग्रंथ या डॉक्यूमेंट बोलना है। उन्नीस सौ सैंतालीस में देखिएगा ये चेयरमैन बनते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी के, और उसके साथ साथ क्या छः और मेंबर हैं क्या आप लोग बताइएगा। और अम्बेड जिसमें कि के एम मुंशी एक है। अंबेडकर जो है स्टांच कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट थे और ये बिलीव करते थे गवर्नमेंट मस्ट बी कॉन्स्टिट्यूशनल, मतलब कि संविधान के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट काम करे, संविधान सुप्रीम हो, ये विश्वास करते थे, ठीक है, इसलिए इसको बेसिक और सेक्रेट गवर्नमेंट बोलते हैं। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे फर्स्ट डिक्लेयर कब किया, preamble is not a part of constitution, मतलब कि देखिए ये जो बात है ना प्रियम्बल एक पार्ट नहीं है, ये बोल दिया गया था बेरूबारी में, किसमें बोला गया था? बेरूबारी में। लेकिन बाद में जब यहाँ पे आइएगा केशवानंद भारती केस में, तो बोला गया कि केशवानंद भारती केस में कि प्रियम्बल भी एक पार्ट ही है। अब बताइए प्रस्तावना है उसका पहला ही पेज है, हॉरोस्कोप है, आप देख सकते हैं आत्मा बोला जा रहा है, आइडेंटिटी कार्ड बोला जा रहा है, तो उसका पार्ट होगा ना। तो उन्नीस सौ साठ वाला जो बेरूबारी केस है उसमें बोला गया कि नहीं है, लेकिन बाद में इसको बोला गया कि है, ठीक है। Supreme court held the preamble of parts of constitution किसमें बोलते हैं, तो हम लोगों ने अभी देखा किसमें, बेरूबारी में देखा, और आपको बोम्मई केस में भी देखा जाता है। बोम्मई केस कब होता है, देखिए बोम्मई केस उन्नीस सौ चौरानवे में होता है, उसमें भी बोला जाता है preamble is integral part of constitution. Kesavananda Bharati case में यहाँ पे देखिएगा तिहत्तर में जो होता है ये तेरह बेंच का एक जज बढ़ता है, सबसे बड़ा जज का ये बेंच था, क्या बताइएगा। Supreme court outline the basic structure doctrine of constitution, basic structure Kesavananda Bharati में आता है और पार्ट ही होगा ये प्रियम्बल का, ये एस आर बोम्मई में है। देखिए केशवानंद भारती केस किसमें ऑप्शन दिया है क्या, नहीं दिया है, अगर दिया रहता ना तो वो भी हो जाता। तो इस तरह से देखिएगा बहुत सारा में वो सेम रिपीट भी होता है। तो बोला कि कौन सा ऐसा केस है जो सुप्रीम कोर्ट प्रियम्बल को एक पार्ट ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर बोला, तो देखिए प्रियम्बल एक पार्ट है, इंटीग्रल पार्ट, ये बोला जा रहा है बोम्मई केस उन्नीस सौ चौरानवे में, लेकिन ये जो है ना बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक स्ट्रक्चर जो है ना उसी का एक पार्ट है प्रियम्बल, ये इंटीग्रल पार्ट नहीं बोला है, बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट बोला है। तो ये बोला गया था केशवानंद भारती के उन्नीस सौ तिहत्तर में, तेरह बेंच का जज का ये जज का बेंच बैठा था। आइडिया एंड ऑब्जेक्टिव जो कि प्रियम्बल में है वो कहाँ पे इलिबरेट किया गया, जो प्रियम्बल में आइडिया है उसको हम लोग कहाँ पे किए हैं, क्या मतलब कि डीपीएस में किया, फंडामेंटल राइट में किए हैं, ये कहाँ पे किए हैं, तो देखिए सभी में किया गया है, फंडामेंटल राइट में भी है, फंडामेंटल ड्यूटीज और ये डीपीएसपी सभी में जो प्रियम्बल का जो मेन ऑब्जेक्टिव वगैरह है तो सब में मिल जाएगा। देखिए कैसे मिलेगा, तो जो जस्टिस है सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल, ये liberty of thought expression belief faith and worship equality and status opportunity, और यहाँ पे देखिए advancement of people should not be a barrier to the advancement of the nation. तो ये जो बोला गया ना ये इक्वालिटी वाला, तो फंडामेंटल राइट में मिल जाएगा। और ये कुछ कुछ ये जो यहाँ पे जस्टिस का बात किया जा रहा है तो वो सब कुछ कुछ आप जाइएगा वहाँ पे डीपीएसपी में वहाँ मिल जाएगा, ठीक है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी कुछ मिल जाएगा।
अब देखिए objective of the Indian nation is reflected, Indian constitution is reflected in which of the following. तो किसमें ऑब्जेक्टिव को रिफ्लेक्ट किया गया है? तो देखिए पार्लियामेंट में तो नहीं किया गया। देखिए कॉन्स्टिट्यूशन का ऑब्जेक्टिव तो किसमें करेंगे? प्रियम्बल में करेंगे ना, क्या हम लोग का क्या ऑब्जेक्टिव था। तो be the people of India क्या बनाना चाहते हैं, democratic socialist republic, integrity and unity को मेंशन करना चाहते हैं। तो सब किसमें दिया गया है सब ऑब्जेक्टिव? तो ये सब दिया गया है आपके प्रस्तावना में। कौन कितने टाइप का जस्टिस दिया गया है? तो तीन टाइप का, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल। ठीक है, यहाँ पे लिबर्टी वाला पांच देखे थे हम लोगों ने। ये प्रीएम्बल ऑफ इंडिया में अगर देखिएगा तो जस्टिस जो है ना सिटीजन को किस तरह का दिया गया है, तो सोशल, इकोनॉमिक और political. D answer. Economic justice देखिएगा एक ऑब्जेक्टिव है इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन का, ये कहाँ पे दिया गया है? इकोनॉमिक जस्टिस, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल, ये प्रियम्बल में दिया गया है। और क्या फंडामेंटल राइट में है क्या, ये बताइएगा, या डीपीएसपी में है? तो देखिए ये प्रियम्बल में तो है लेकिन डीपीएसपी में है, फंडामेंटल राइट में इकोनॉमिक जस्टिस का बात नहीं किया गया है। देखिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का ऑब्जेक्टिव है लेकिन ये डीपीएसपी में दिया गया है। और कुछ आर्टिकल जैसे देखिएगा आर्टिकल अड़तीस ए में दिया गया है, the state shall strive to promote the welfare of the people by securing and protecting as it may social order, जिसमें कि जस्टिस, सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सबको यहाँ पे नेशनल लाइफ के लिए दिया जाएगा। तो ये डीपीएसपी में है, इकोनॉमिक जस्टिस फंडामेंटल राइट में नहीं ध्यान दीजिएगा। प्रियम्बल में तो है ही और आपको डीपीएसपी में है, नॉट की फंडामेंटल राइट। बोला है कि प्रियम्बल जो है ना ये क्या चीज़ है, तो अभी के अकॉर्डिंग देखिए कब का क्वेश्चन है, 2020 का क्वेश्चन है। तो ये एक पार्ट तो बन गया था, कब बना था? इंटीग्रल पार्ट मुंबई केस में, और ये बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट उन्नीस सौ तिहत्तर के केशवानंद भारती केस में बना था। तो नॉट ए पार्ट, ये तो काट दीजिए, पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, ये पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ पे सेम सेम आ गया, but has no legal effect, but has no legal effect. देखिए और यहाँ पे क्या बोला है, एक पार्ट है और सेम लीगल इफेक्ट है अदर के अकॉर्डिंग। देखिए तो यहाँ पे दो जो दे, जब दो दे रहा है नो लीगल इफेक्ट, तो इसी में से कोई कंफ्यूज करने के लिए दिया है ए और डी में। देखिए ऐसा तो नहीं है कि एकदम लीगल इफेक्ट नहीं होगा, कुछ तो लीगल इफेक्ट होगा ना। अब उसको इंटीग्रल ये आप पार्ट मान रहे हैं, उसको आप क्या बोल रहे हैं कि आप बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट हैं, तो ये सब चीज़ जो है ना फेडरलिज्म बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है कि नहीं बताइएगा। तो ये सब time to time Supreme Court इसको बताती है, कोई भी ऐसा लिस्ट नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ बताया जाए बेसिक स्ट्रक्चर में कौन आएगा, तो ये चीज़ है। तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, बी तो गलत है। सी और डी में देख लीजिए कि क्या सेम लीगल इफेक्ट हो सकता है। तो मान लीजिए कि सेम लीगल इफेक्ट होगा तो इसको केवल इतना छोटा सा पेज में लिख के देंगे और सेम लीगल इफेक्ट मिलेगा क्या? तो नहीं, ये भी गलत है। इसका पार्ट है लेकिन लीगल इफेक्ट अगर इसका इंडिपेंडेंटली नहीं है। इंडिपेंडेंटली बोलने का मतलब है कि केवल आप जैसे कि बोला गया है कि जैसे सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल जस्टिस, तो आपको मान लीजिए कि इकोनॉमिक वाला जस्टिस आपको नहीं मिला है तो आप क्या संविधान में आप कोर्ट में जा सकते हैं क्या? नहीं, तो ये फंडामेंटल राइट में नहीं है, तो ये इसके लिए डायरेक्ट नहीं जा सकते हैं। अगर किसी चीज़ में इसको इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा ना तब उसको वो मतलब कि ये भी फुलफिल करेगा। तो यहाँ पे इंडिपेंडेंटली इसका कोई लीगल इफेक्ट नहीं है, लेकिन अगर किसी चीज़ पे डिपेंडेंट हो जाए और मान लीजिए जो इकोनॉमिक जस्टिस अगर मान लीजिए कभी इसको फंडामेंटल राइट में डाल दिया जाए, जैसे छः से चौदह वर्ष वाला है ना, आपको एजुकेशन देना कंपलसरी किया गया है। ये पहले आपको डीपीएसपी में था, लेकिन अब फंडामेंटल राइट में डाल दिया गया है, तो अब ये इन्फोर्सेबल हो गया है, पहले नहीं था। तो इस तरह से ध्यान रखना है कि किस चीज़ पे बात किया जा रहा है, इंडिपेंडेंटली है कि डिपेंडेंटली है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, यूपीएससी में बहुत लोग कंफ्यूज किए थे। देखिए यहाँ पे अभी पता ना तो मेरे लिए भी ईजी है, लेकिन ये क्वेश्चन टफ था। तो देखिए प्रियम्बल जो है ना यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या चीज़ के बारे में देता है। तो देखिए नॉट इन्फोर्सेबल इन कोर्ट, तो बात सही है, इन्फोर्सेबल थोड़ी ना है। इंपॉर्टेंट एंड यूटिलिटी तो है, सही है। और यहाँ पे एम्स जो है सरकार का या गवर्नमेंट्स का ये बताती है, और एक जुडिशियल को ये हेल्प करती है कॉन्स्टिट्यूशन के मीनिंग को निकालने में, ये भी सही लग रहा है। तो क्या चारों करेक्ट है क्या? तो देखिए ऑल करेक्ट है, यहाँ पे चारों ऑप्शन नहीं दिया गया, इसलिए यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें से कौन सा करेक्ट है? Social equality is not guaranteed in our constitution, क्या सोशल इक्वालिटी नहीं दिया गया है? तो ये चीज़ है। और दूसरा है कि सोशल इक्वालिटी ऑलरेडी हमारे देश में है और social equality is guaranteed in our constitution. तो देखिए सोशल इक्वालिटी दिया गया है, सोशल इकोनॉमिक पॉलिटिकल, ये हम लोग अपने इसमें देख रहे हैं, प्रियम्बल में देख रहे हैं। राइट इक्वालिटी भी दिया गया है आर्टिकल नंबर चौदह से लेकर अट्ठारह तक, ठीक है। और डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा चौदह नंबर आर्टिकल में देख लेंगे। और प्रियम्बल भी बोलता है कि सोशल इक्वालिटी को हम लोग मेंटेन करेंगे, तो जब प्रियम्बल एक इंटीग्रल पार्ट है तो ये चीज़ तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हो गया ना, तो इस तरह से हम लोग देख लिए। नेक्स्ट में हम लोग गवर्नेंस सिस्टम, जिसमें मोनार्की क्या होता है, ऑटोक्रेसी क्या होता है, ये सब आप लोग देख लेंगे। ये राजतंत्रशाही, डिक्टेटरशिप क्या होता है, डेमोक्रेसी तो आप लोग जानते ही हो कि the rule by the people for the people of the people, ये सब देख लेंगे। पार्लियामेंट्री प्रेसिडेंशियल सिस्टम क्या होता है, ठीक है, जैसे कि अमेरिका में क्या प्रेसिडेंशियल सिस्टम है क्या, इंडिया में पार्लियामेंट्री सिस्टम है क्या, यूके में पार्लियामेंट्री है क्या, बताइएगा। फेडरल यूनिटी फीचर्स क्या है, ठीक है, ये कौन क्या बोले थे, ये सबको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट आपको, मतलब कि इसी वीडियो में। नेक्स्ट टॉपिक्स में क्वेश्चन क्या है, बोल रहा है कि कौन सा इसमें से डिफाइन करता है स्टेट जो एक वर्ड है उसको। तो देखिए एक ऐसा कम्युनिटी पर्सन का जिसमें कि कोई डिफरेंट टेरिटरी में रह रहे हो, ठीक है, और यहाँ पे कोई एक्सटर्नल कंट्रोल नहीं हो, और यह देख सकते हैं, और एक ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट बना कर रह रहे हैं। दो चीज़ है, एक गवर्नमेंट बना कर रह रहे हैं और एक्सटर्नल कंट्रोल नहीं है, मतलब कि इंडिपेंडेंट ऑफ एक्सटर्नल कंट्रोल है। जैसे कि हम लोग के ऊपर जब ब्रिटिश का ये थी था, मतलब शासन था, तो उनका कंट्रोल होता था ना, तो हम लोग उसको आज़ादी थोड़ा ना मानते थे, स्टेट नहीं, हम लोग का अपना वो ब्रिटिश इंडिया बोला जाता था, तो उस तरह से उसका हम लोग स्टेट में थे, लेकिन एक्सटर्नल कंट्रोल नहीं है और अपना गवर्नमेंट भी है। देख सकते हैं ये पॉलिटिकली ऑप्शन देखिए, organise people of definite territory, और यहाँ पे देखिए अथॉरिटी टू गवर्न देम, और यहाँ पे क्या बोला है, मेंटेन लॉ एंड ऑर्डर, और नेचुरल राइट को प्रोटेक्ट करना है, और यहाँ पे सेफ गार्ड भी करना है। तो इतना सारा चीज़ दे दिया है, तो आपको लगेगा कि यहीं लॉ एंड ऑर्डर बढ़ाना है, नेचुरल राइट को प्रोटेक्ट करना है, लेकिन एक एक्सटर्नल आप मान लीजिए कि क्या बोला है, ये देखिए ये पढ़े पढ़िए ये नंबर पर्सन जो कि यहाँ पे एक डेफिनेट टेरिटरी में रहे लंबे समय तक और अपने कल्चर को मेंटेन करें और गवर्नमेंट, ये तो बहुत गलत है, ऐसा नहीं है कि केवल गवर्नमेंट बना लें तो वो हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक परमानेंटली लिविंग है टेरिटरी, एक सेंट्रल अथॉरिटी होना चाहिए, और ये जुडिशरी की बात कर रहा है, तो ये भी एक मतलब कि स्टेट को डिफाइन नहीं करते। देखिए स्टेट को डिफाइन करने के लिए है ना, ये कोई भी एक्सटर्नल कंट्रोल नहीं हो, स्टेट का मतलब कि दूसरे का कोई आप पे ये नहीं हो, कंट्रोल नहीं हो, आप अपना इंडिपेंडेंट हो, तो ये ऑप्शन होगा। और दूसरा में ये चीज़ नहीं दिया गया है, केवल बोला है कि एक यहाँ पे मतलब कि लॉ एंड ऑर्डर बनाना ये सब दिया है। तो पहला और दूसरा ये थोड़ा सा एलिमिनेशन से बनेगा। यूपीएससी 2021 का क्वेश्चन है, देख सकते हैं, क्लोजेस्ट ऑप्शन दिया जाता है यूपीएससी के द्वारा। ये बोला है कि स्टेट एक कम्युनिटी ऑफ पर्सन है जो यहाँ पे परमानेंटली एक डिफिनिट प्रोपोर्शन ऑफ टेरिटरी में रह रहे हो, और ये सबसे इंपॉर्टेंट इसका क्या है ना, कोई टेरिटरी में तो रह रहे हो, सब में दिया था इंडिपेंडेंट हो किसी भी एक्सटर्नल कंट्रोल से या बहुत ही कम हो, ये देख सकते हैं, और ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट हो। तो वो पहला वाला जो स्टेटमेंट है ना पूरा फुलफिल कर रहा है स्टेट के टर्म को, ये देख सकते हैं, ये गार्डनर के द्वारा बोला गया था। Term state central study of political science, देख सकते हैं, पीपुल होना चाहिए, दूसरा में गवर्नमेंट होना चाहिए, तीसरा में टेरिटरी होना चाहिए, और चौथा में एक सोवरेनिटी होना चाहिए, इंडिपेंडेंट ऑफ कंट्रोल मतलब अपना सोवरेनिटी। हम लोग पढ़े थे ना preamble, we the people of India, sovereign sovereign socialist secular democratic republic, तो ये सोवरेन होना ही चाहिए, ये स्टेट का ही एक डेफिनेशन है। ये बेसिक बुक पढ़िएगा ना तब क्लियर होगा, इसको भी पढ़ सकते हैं आप लोग, या गूगल पे भी थोड़ा सा सर्च कर लीजिएगा, which one is the most prominent element of a state, state का मोस्ट प्रोमिनेंट क्या है, सोवरेनिटी। ये क्वेश्चन बनाया होगा तो वहाँ पे आप यूपीएससी का क्वेश्चन वहाँ पे देख सकते हैं। Sovereignty word is the most important element before India के सैंतालीस में भी था। हम लोग को क्या दिया जाता है, डोमिनियन स्टेटस दिया जा रहा था, जो हम लोग हिस्ट्री में डिस्कस किए हैं मॉडर्न हिस्ट्री में, उसका भी लेक्चर डाला गया है, आप लोग नहीं देखो तो देखिएगा, मास्टर वीडियो भी आ जाएगा। तो वो डोमिनियन स्टेटस हम लोग किसी के अंदर में अपना सरकार चलाते हैं तो उसको स्टेट नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो ये सोवरेनिटी वर्ड हम लोग पहले ही से चला रहा है, देख सकते हैं तीन एलिमेंट होता है, पॉपुलेशन, टेरिटरी, गवर्नमेंट। चौथा जो है ये सोवरेनिटी वाला है। देखिए यहाँ पे बोला है कि सोवरेनिटी ऑफ इंडिया के बारे में कौन सा करेक्ट है, India is a member of Commonwealth Games, और बोला है कि sovereignty of India is curtailed due to its membership of Commonwealth Games. तो देखिए बोल रहा है कि सोवरेनिटी ऑफ इंडिया के बारे में कौन सा करेक्ट है, तो यहाँ पे जो बोल रहा है ना पहला स्टेटमेंट, वो इंडिया एक मेंबर है, ये मेंबर का बात बोला है, ऐसा नहीं कि ये इसके अंदर में कोई डोमिनेंट स्टेटस या कुछ है, मेंबर है तो कोई दिक्कत नहीं है, सोवरेनिटी हम लोग सोवरेन है। मान लीजिए हम लोग आईएमएफ का मेंबर बन गए, वर्ल्ड बैंक का बन गए, यूएन का बन गए, यूएनएससी का बन गए, तो ऐसा थोड़ी ना कि हम लोग का सोवरेनिटी खत्म हो जाएगा, वो तो मेंबर है ना, हम लोग मिलकर काम कर रहे हैं, तो पहला स्टेटमेंट सही है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा बोला है कि सोवरेनिटी जो इंडिया का है ना वो खत्म हो जाएगा, कर्टेल हो जाएगा क्योंकि हम लोग मेंबरशिप ले लिए हैं, ऐसा थोड़ी ना है, मेंबरशिप लेने से नहीं जाता है, किसी के अंदर में रहकर उसका बात को मानिए, शासन व्यवस्था वो चलाए तब होगा। ये सोवरेनिटी वर्ड जो है ना, मतलब कि सोवरेन वर्ड का मतलब है कि इंडिया जो है ना ही किसी पे डिपेंडेंट है अपने शासन व्यवस्था को चलाने के लिए, ना ही किसी का डोमिनियन है। जैसे कि हम लोग देखें ना कि उस समय डोमिनियन स्टेटस दिया जा रहा है, बोला है कि आप लोग अपने सरकार नहीं है लेकिन मेन ऊपर हम लोग रहेंगे ब्रिटेन, तो हम लोग उसको नकार दिए थे।
ये जवाहरलाल नेहरू बोल रहे थे ये कि हम लोग को फुली इंडिपेंडेंस चाहिए। रावी नदी के किनारे किस दिन हम लोग अपना स्वतंत्रता दिवस मना लेते हैं, क्या छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस था क्या, कमेंट में बताइएगा। इसी कारण हम लोग क्या छब्बीस जनवरी को उन्नीस सौ पचास में अपना संविधान का ये चीज़ पूरा मतलब कि गणतंत्र दिवस मनाते हैं, बताइएगा। तो यहाँ देख सकते हैं इंडिया डिक्लेयर्ड उन्नीस सौ सैंतालीस में ही बोल दिया था कि हम लोग फुल मेंबरशिप है कॉमनवेल्थ गेम्स का, और ब्रिटिश क्राउन को as a head of Commonwealth माना जाता है, लेकिन उससे कोई मतलब नहीं है। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेरेशन है जो कि हमारे इंडिया के सोवरेनिटी पे कोई भी प्रभाव नहीं डालता है। I think मैं समझा पाया हूँ। Idea of the preamble has been borrowed in the Indian constitution, तो कहाँ से आया था, यूएसए से, हम लोग ऊपर ही देखे थे। और यहाँ पे देखिएगा लैंग्वेज जो है ना प्रियम्बल का, वो हम लोग लिए हैं ऑस्ट्रेलिया से, कंकरेंट लिस्ट भी ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। और आपको बताना है कि फंडामेंटल राइट कहाँ से लिए हैं, जल्दी बताइए, सब डिस्कस हो चुका है। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जो है किस टाइप का गवर्नेंस देता है, देखिए गवर्नेंस सिस्टम पढ़िएगा तो उसमें देखिए पार्लियामेंट्री सिस्टम है। देखिए यहाँ पे मैं बता दूँ, गवर्नेंस अगर आप पढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए गवर्नेंस है ना, तो एक है कि जैसे कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है, एक है कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। तो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ना, तो मेन जो एग्जीक्यूटिव के हेड बनेंगे सबसे नॉमिनल नहीं एकदम रियल हेड, वो पीएम बन जाते हैं। और इसमें लोकसभा राज्यसभा होती है, प्रेसिडेंट भी हो सकते हैं। यहाँ पे प्रेसिडेंशियल सिस्टम में प्रेसिडेंट सबसे हेड होता है एकदम, जैसे आप अमेरिका में देखते होंगे ना, वो ये वाले प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, इंडिया में पार्लियामेंट सिस्टम है, ठीक है। और आपको जैसे कि सेमी भी होता है। और आपको यहाँ देखिए डेमोक्रेटिक तो आप लोगों ने समझ गया कि ऐसा रूल जो कि of the people by the people for the people के लिए होता है, मतलब कि सारा शासन का जो पावर है ना वो पीपुल में ही है। मान लीजिए सरकार भी बना रहा है तो कौन बना रहा है, पीपुल ही, सरकार भी गिरा सकती है, तो ये चीज़ है, ठीक है। देखिए टू टाइप्स का सिस्टम ऑफ गवर्नेंस होता है, पार्लियामेंट्री और प्रेसिडेंशियल। इंडिया जो है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बनाता है, जिसमें कि हम लोग यूनाइटेड किंगडम का जो पार्लियामेंट्री फॉर्म था उसी को हम लोग अपनाए हैं। आप लोग बताना है कि यूनाइटेड किंगडम में कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है कि आपको पार्लियामेंट सुप्रीम है, ये बताइए। इंडिया में तो कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है। पार्लियामेंट्री सिस्टम में देखिए ना, एग्जीक्यूटिव ब्रांच जो है यहाँ पे डेमोक्रेटिक लेजिटिमेसी से निकल कर आता है, लेजिस्लेचर वाला, देखिए हम लोगों ने Lok Sabha Rajya Sabha, also accountable to legislature. Parliamentary system of government देखिए लेजिस्लेचर जो है ना एग्जीक्यूटिव को कंट्रोल करता है। कैसे, तो देखिए लेजिस्लेचर का काम क्या है, जैसे कि आप देख सकते हैं लोकसभा में राज्यसभा में मान लीजिए यहाँ पे एमपी लोग हैं, तो मेंबर लोग जो हैं यहाँ पे लॉ बनाएंगे, कानून बनाएंगे, ठीक है। और एग्जीक्यूटिव इसी में से जो लोकसभा में से जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनेंगे वो हो जाएंगे, ठीक है, पीएम हो जाएंगे, प्रेसिडेंट हो जाएंगे। तो मान लीजिए ये लोग पर कौन कंट्रोल करता है, तो लेजिस्लेचर करता है। कैसे करता है उसको देखते हैं। Executive is control by the legislature. तो मान लीजिए जैसे कि देखिए एक जुडिशरी भी कंट्रोल करता है, कैसे, तो जुडिशियल रिव्यू से, जुडिशियल रिव्यू है, जैसे मान लीजिए लेजिस्लेचर या एग्जीक्यूटिव कोई भी ऐसा निर्णय दिए जो कि समाज के लिए सही नहीं है, अगर सुप्रीम कोर्ट को या हाई कोर्ट को लग रहा है तो वो उसको नल एंड वाइड डिक्लेयर कर देती है, उसको जुडिशियल रिव्यू बोलते हैं। तो ये उस पर कंट्रोल कर रही है, ठीक है, तो ये चीज़ है। और लेजिस्लेचर जो है ना कंट्रोल करती है एग्जीक्यूटिव को। देखिए लेजिस्लेचर कैसे एग्जीक्यूटिव को कंट्रोल कर रही है, मान लीजिए कोई भी एग्जीक्यूटिव काम कैसे करेंगे, तो जो लेजिस्लेचर नियम कानून बना कर देंगे वही ना, उसी के अकॉर्डिंग ये काम करेंगे। तो मान लीजिए जिस तरह का कानून बना कर देंगे, जिस तरह से चाहेंगे उस तरह से एग्जीक्यूटिव को यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। यही है पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नेंस में। नेक्स्ट आप लोग बताइएगा, ये देखिए parliamentary system government is one, जिसमें क्या होता है, तो इसमें क्या होता है, गवर्नमेंट जो है रिस्पॉन्सिबल है क्या पार्लियामेंट के, मतलब कि, और क्या इसको रिमूव भी किया जा सकता है, तो सही बात है, गवर्नमेंट को रिमूव किया जा सकता है और पार्लियामेंट है उसके मतलब कि रिस्पॉन्सिबल होता है, रिस्पॉन्सिबल भी उसके लिए भी होता है। देखिए एग्जीक्यूटिव जो ब्रांच है, जैसे पीएम हो गया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हो गया, वो सब लेजिस्लेचर से ही निकाले जाते हैं, उसी में से कुछ लोगों को बना दिया जाता है मिनिस्टर, और ये लेजिस्लेचर के लिए अकाउंटेबल होते हैं। आपको बताना है जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है ना, क्या लोकसभा के लिए लेजिस्लेचर होता है, मतलब कि रिस्पॉन्सिबल होता है, या टोटल पार्लियामेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, यह बताना है। तो parliamentary system government also known as the cabinet form of government बोला जाता है। आपको बताना है कि किचन कैबिनेट किसके साल शासनकाल में चलता था। गवर्नमेंट जो है रिस्पॉन्सिबल है लेजिस्लेचर के पॉपुलर हाउस के लिए, देख सकते हैं, remains in power till it support और majority of member in that house. तो चाहा जाए तो उसको गिरा भी दिया जा सकता है, ये चीज़ है। इसलिए उसको जो है गवर्नमेंट को, जो गवर्नमेंट का हटाने के लिए पावर जो है लेजिस्लेचर में होता है। देखिए वहाँ पे बहुमत साबित करना पड़ता है ना, तो वो लोग, इसलिए गवर्नमेंट जो है रिस्पॉन्सिबल है लेजिस्लेचर के लिए लोकसभा में। Parliamentary form of government was first introduce, किस कंट्री में पार्लियामेंट्री फॉर्म आया, क्या यूके में आया क्या, तो ग्रेट ब्रिटेन यूके में आता है। ठीक है, आपको बताना है कि सबसे पहला रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ पे स्टार्ट हुआ था। Birth place parliamentary form of government का यूके ही है। एक बुक है विश्व का इतिहास, उसमें भी ये प्रोफेसर पुष्पेश पंत जी का एक बुक आता है, उसमें इन्होंने लिखा है। पुष्पेश पंत जी का बुक क्या आपको इंटरनेशनल रिलेशन से भी आता है क्या, बताइएगा। इंडियन पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है कि ब्रिटिश के पार्लियामेंट्री सिस्टम से कैसे डिफरेंस है। आप देखिए ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दोनों में है पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। ऐसा नहीं कि हम लोग कोई भी चीज़ सीधे उठा लिए हैं, उनसे बहुत चीज़ हम लोग का अलग है, अपने सिचुएशन के अकॉर्डिंग हम लोग रखे हैं। इंडिया में क्या है ना, सिस्टम ऑफ जुडिशियल रिव्यू है, जैसे हम लोगों ने देखा था ना वो कौन सा केशवानंद भारती केस, नाइन शेड्यूल सब देखे थे, आपको अमेरिका से लिया गया है ये सारा चीज़, तो ये है हम लोग के यहाँ। लेकिन ब्रिटेन में कोई भी जुडिशियल रिव्यू नहीं है, जो पार्लियामेंट बोल दिया वही है। तो यहाँ पे पार्लियामेंट ब्रिटेन में सुप्रीम है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन भी सुप्रीम नहीं है वहाँ, ठीक है, ये देख लीजिएगा। We adopted parliamentary democracy British model के पे बेस है, लेकिन हम लोग का अलग है। कैसे, तो हम लोगों ने देखा यहाँ पे हम लोग का जुडिशियल रिव्यू है। लेजिस्लेचर में देखा था ब्रिटिश पार्लियामेंट is supreme है, तो सही है, पार्लियामेंट ब्रिटिश में सुप्रीम है। इंडिया में जो है ये लेजिस्लेचर टू द लिमिटेड, कुछ लिमिट लगाया गया है। कैसे लगाया गया है तो आपको जुडिशियल रिव्यू भी है। इंडिया में देखिएगा तो जो कॉन्स्टिट्यूशनलिटी है, मतलब कि संविधान के कौन चीज़ संविधान के अकॉर्डिंग है कि नहीं, कोई भी एक्ट या अमेंडमेंट लाना है पार्लियामेंट, तो वो सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के पास भी रिफर किया जा सकता है, मतलब उसको सुप्रीम कोर्ट भी देख सकते हैं कि सही है कि नहीं गलत। तो ये दोनों स्टेटमेंट जो है यहाँ सही है। इंडिया में ये चीज़ लागू किया गया है, देख सकते हैं दोनों करेक्ट है, ये पढ़ लीजिएगा। यूनाइटेड किंगडम में पार्लियामेंट सुप्रीम होता है, जो बोल दिया जो बोल दिया, कोई उसके ऊपर नहीं है, कोई भी जुडिशरी का यहाँ पाँव नहीं चलेगा।
कोई भी चीज़ को लॉ को क्रिएट और इन कर सकता है और courts can not overrule this legislation, parliament pass law that future parliament can not change. जो पास हो गया ना उसको आगे आने वाला पार्लियामेंट भी चेंज नहीं करेगा। ये पहला। लेकिन इंडिया में क्या है ना, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट है और पावर ऑफ जो पार्लियामेंट है उसको थोड़ा सा लिमिट किया गया है, वो जुडिशियल रिव्यू लाया गया, बेसिक स्ट्रक्चर का हम लोगों ने डॉक्ट्रिन देखा था, ये आपको केशवानंद भारती के तेरह जज का बेंच था, क्या बताइएगा। और प्रियम्बल को भी ये आपको बेसिक स्ट्रक्चर का एक पार्ट बोला गया था। इंटीग्रल पार्ट किसमें बोला गया था बताइए, ये आपको प्रियम्बल को इंटीग्रल पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किसमें बोला गया था, मुंबई केस था क्या। और एक एल आई सी केस है उन्नीस सौ पंचानवे में, वही बताना है कि क्या बेसिक पार्ट मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है आपको प्रियम्बल जो है कॉन्स्टिट्यूशन का एक पार्ट है लेकिन वो इन्फोर्सेबल नहीं है, क्या बताना है, वो उसमें बोला गया था L I C of India nineteen hundred ninety five में। ये देख सकते हैं आप लोग, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा, थोड़ा सा चीज़ों को आपको और समझ में आ जाएगी। नेक्स्ट है, इसमें से कौन सा फीचर नहीं है इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन का। देखिए हम लोग पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अपनाए हैं, जुडिशरी को इंडिपेंडेंस दिया गया है, ऐसा नहीं कि उस पर लेजिस्लेचर या एग्जीक्यूटिव का कंट्रोल है, तो ये है। लेकिन एग्जीक्यूटिव और ये जो है मतलब कि आपको क्या बोलते हैं लेजिस्लेचर, उस लोगों पे जुडिशल रिव्यू का, जुडिशरी का थोड़ा सा कंसेप्ट दिया जाता है, तो इसको ध्यान रखना है। फेडरल गवर्नमेंट भी है, ये सेंटर और स्टेट में भी बचा रहता है, लोकल वाला तो हम लोग देख ही लिए हैं, तो प्रेसिडेंशियल वाला नहीं है, ये दोनों में से आप समझ जाइएगा, प्रेसिडेंशियल वाला यूएसए में है। Which one of the following statement is incorrect, गलत कौन सा है, इंडिया के पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में बताना है, गलत कौन है। सेकुलर हम लोग हैं, ये हम लोग देखा था फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक से हम लोग जुड़े थे, पार्लियामेंट्री फॉर्म भी है, फेडरल पॉलिसी भी है, हम लोग देख लेते हैं, प्रेसिडेंशियल नहीं है, रिपीटेड है, तो जल्दी जल्दी करते जाएंगे, ये आप लोग पढ़ सकते हैं। रियल एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के, ये प्राइम मिनिस्टर होता है real executive, nominal executive president होते हैं, ये ध्यान रखिएगा। डी फैक्टो और ये आपको उस तरह से बोला जाता है। डी ज्यूरी, डी ज्यूरी किसको बोलते हैं, प्रेसिडेंट को। डी फैक्टो किसको बोलते हैं, प्राइम मिनिस्टर को। There is a parliamentary system of government in India, तो क्या इसका मतलब है, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम है ना, पार्लियामेंट है तो लोकसभा राज्यसभा तो होगा ही, लेकिन जो लोकसभा जो है मतलब कि जो गवर्नमेंट है क्या रिस्पॉन्सिबल है लोकसभा के लिए, ये बताना है। Parliament can amend the constitution, इसका मतलब थोड़े ना है पार्लियामेंट पार्लियामेंट्री है। राज्यसभा कैन not dissolve, ये भी तो ये नहीं है, भले इसका डिजॉल्व नहीं होता है ये बात सही है, लेकिन टू थर्ड मेंबर कितने साल पे चेंज होते हैं ये बताइएगा। और Lok Sabha is elected directly by the people है, तो डेमोक्रेटिक वाला टाइप का हो जाएगा ना। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है ना ये लोकसभा के लिए रिस्पॉन्सिबल है, ये चीज़ पार्लियामेंट्री सिस्टम में बोला जाता है, ये ध्यान रखना है। लोकसभा के प्रति कौन, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो लोकसभा से ही चुन के जा रहे हैं वो लोग, क्यों, तो इसलिए है ना कि मान लीजिए अगर वो नहीं करेंगे ना काम तो सरकार गिर जाएगी और लोकसभा में दूसरे का सरकार बन जाएगा, तो इसलिए उनको रिस्पॉन्सिबल होना पड़ता है, ठीक है।
ये आप लोग देख सकते हैं। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है ना उसको एग्जीक्यूटिव बोला जाता है और जो लोकसभा है उसको हाउस ऑफ द पीपल बोला जाता है। Main advantage parliamentary form of government का क्या है, तो देखिएगा एग्जीक्यूटिव जो है ना रिस्पॉन्सिबल होता है लेजिस्लेचर के खिलाफ, मतलब कि रिस्पॉन्सिबल उनके द्वारा होता है। अब मान लीजिए कि अब एग्जीक्यूटिव बना दिए सरकार, अपना मन से कुछ भी काम कर रहे हैं, उन पर किसी का कंट्रोल ही नहीं है, तो फिर तो मोनोपोली टाइप का हो जाएगा ना, मनमाना काम करने लगे। इसलिए ये पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट उसको हम लोग लिए हैं, ठीक है, देख सकते हैं। इंडिया के कंटेक्स्ट में बताना है कि कौन सा प्रिंसिपल जो है ये पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट को यहाँ पे फुलफिल करता है। तो देखिए यहाँ पे पहला स्टेटमेंट क्या बोला जा रहा है, पहला यहाँ पे है आपको member of the cabinet are member of the parliament. तो जो कैबिनेट के मेंबर है ना वो पार्लियामेंट के भी मेंबर होंगे, तो ये हो सकता है सही, क्योंकि उसी में से आपको ले जाया जाता है ना, लोकसभा में से ही कुछ या मान लीजिए राज्यसभा में से कुछ को मिनिस्टर बनाया जाता है, तो पार्लियामेंट के मेंबर हो सकते हैं जो मेंबर ऑफ कैबिनेट है। Minister hold the official till they enjoy the confidence in the parliament, जब तक उनको विश्वास मत मिला है, कॉन्फिडेंस है, जब भी फ्लोर टेस्ट या कॉन्फिडेंस चेक होगा बहुमत का, अगर नहीं मिला तो दूसरे का सरकार बन जाएगा, तो सही है। Cabinet is head by the head of the state, तो कैबिनेट को हेड कौन कहता है, पीएम करते हैं क्या, तो बताइए। तो यहाँ पे एक और दो सही है, तीसरा गलत है। कैबिनेट को हेड कौन करेंगे, कैबिनेट सेक्रेटरी करेंगे क्या। तो parliamentary system government union council of minister बनाते हैं जो अथॉरिटी को, पावर को एक्सरसाइज करते हैं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर देखिए लोअर हाउस जो बोला जाता है लोकसभा, उसके लिए जिम्मेदार होता है, क्योंकि उसी के पास ये है ना हटाने का। हाउस ऑफ द पीपुल यहाँ पे बोला जाता है। Any minister who is not the member of either house of parliament, छः मंथ के लिए अगर नहीं है मेंबर तो आपका यहाँ पे मेंबर आप मिनिस्टर नहीं रहेंगे। आप मान लीजिए मिनिस्टर बन गए, आप ना ही राज्यसभा के मेंबर हैं ना ही लोकसभा के मेंबर हैं, तो आपको यहाँ पे मिनिस्टर के पद से खाली करना पड़ेगा। तो अगर मान लीजिए आप बन गए, कोई बात नहीं है, लोकसभा राज्यसभा के मेंबर नहीं है, लेकिन आप मिनिस्टर बन गए तो दोनों में से किसी का मेंबरशिप ले लीजिए। ये आर्टिकल नंबर सेवेंटी फाइव का फाइव देख सकते हैं। Collectively council of minister, collectively ये वर्ड याद रखिएगा, इंडिविजुअल नहीं, कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होता है लोकसभा के लिए जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होता है। और मिनिस्टर जो है इंडिविजुअल किसके प्रति ये आपको रहता है रिस्पॉन्सिबल, ये भी आपको बताना है। तो वन एंड टू तो सही है, लेकिन कैबिनेट को हेड, हेड ऑफ गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे जो बोला है वो गलत है। प्राइम मिनिस्टर नहीं, ये प्रेसिडेंट होता है, the head of state is president, state का बात कर रहा है तो हेड तो नॉमिनल हेड यही रहते हैं, लेकिन अगर रियल हेड देखा जाए तो प्राइम मिनिस्टर बाद में होते हैं। तो देखिए यहाँ पे करेक्ट बोला जा रहा है पार्लियामेंट्री फॉर्म गवर्नमेंट के बारे में। तो देखिएगा तो लेजिस्लेचर इज रिस्पॉन्सिबल तो जुडिशरी, ये गलत है। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है मतलब कि एग्जीक्यूटिव है, वो रिस्पॉन्सिबल है किसके प्रति, लेजिस्लेचर के प्रति, तो ये सब गलत दिया हुआ है इसमें। ये जो भी है लेजिस्लेचर इज रिस्पॉन्सिबल तो एग्जीक्यूटिव नहीं, उल्टा दिया है, एग्जीक्यूटिव इज रिस्पॉन्सिबल तो लेजिस्लेचर, तो कोई भी नहीं होगा, देख सकते हैं आप लोग। एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेचर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, मेजोरिटी पार्टी रूल होता है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, ठीक है। देख सकते नॉमिनल और रियल एग्जीक्यूटिव मैंने बताया। नॉमिनल वाला जो है ना ये डी जूरी बोला जाता है, इसको डी फैक्टो बोला जाता है, यह सब टर्म है। डबल मेंबरशिप वाला जो चीज़ है, प्राइम मिनिस्टर का लीडरशिप, लो, लोअर हाउस जो है लोकसभा का डिजोल्यूशन जब बहुमत नहीं होगा तो हो जाएगा, सेक्रेसी ऑफ प्रोसीजर वगैरह, ये सब पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का फीचर है, देख सकते हैं। बोल रहा है कि प्रिंसिपल जो कि कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को यहाँ पे बताए, कौन ऐसा प्रिंसिपल है जो कि कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को बताता है। देखिए अभी हम लोगों ने देखा कैबिनेट फॉर्म में कुछ मिनिस्टर वगैरह जाकर बन जाते हैं। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है, इसको पढ़िए आप लोग क्या बोला जा रहा है, क्या रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, लोकसभा के प्रति रहते हैं, किसके प्रति रहते हैं। देखिए तो एक ऐसा मैकेनिज्म है ना पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी का जिसमें कि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट का किसके प्रति रहता है, पीपल के प्रति, मतलब लोकसभा में जो लोग चुन के जा रहे हैं, ठीक है। तो बहुमत उसी में होता है ना कि कौन सा नेता चुना गया है, और फिर अगर लोग के द्वारा ही चुना गया ना तो लोग के प्रति हो गए, ये आप लोग देख सकते हैं। देखिए फिर से देख लीजिए, पहला में क्या बोला है कि मिनिमाइजिंग द क्रिटिसिज्म, तो ये थोड़ी ना ये चीज़, स्पीडिंग अप द एक्टिविटीज ऐसा कुछ नहीं है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में यही रिस्पॉन्सिबिलिटी का बात बोला जाता है, कौन किसके प्रति जिम्मेदार होगा, ठीक है। ये हाउस ऑफ पीपुल इसलिए बोला भी जाता है क्योंकि पीपुल के ही द्वारा चुन के जाते हैं, तो पीपुल के लिए रिस्पॉन्सिबल है। प्रेसिडेंशियल, देखिए प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट का बात बोल रहा है, तो ऑल एग्जीक्यूटिव पावर किस में रहेगा, तो प्रेसिडेंट में रहेगा। लेकिन ये आपको, आपको बताना है जो हम लोग पार्लियामेंट्री फॉर्म अपना है, क्या उसमें भी एग्जीक्यूटिव पावर आपको किस में रहता है, प्रेसिडेंट में रहता है कि किसमें रहता है, बताइए। हेड ऑफ स्टेट और हेड ऑफ गवर्नमेंट दोनों को प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो होता है ना, देखिए ये जो प्रेसिडेंशियल वाला था तो हेड ऑफ स्टेट और हेड ऑफ एग्जीक्यूटिव दोनों को प्रेसिडेंट ही रहते हैं, लेकिन इसमें अलग अलग हो जाते हैं पार्लियामेंट्री वाले में। तो ये देख सकते हैं गवर्नमेंट का हेड हमारे यहाँ कौन है, प्राइम मिनिस्टर है एग्जीक्यूटिव का। स्टेट का देखिएगा ना तो ये आपको प्रेसिडेंट है हमारे यहाँ, लेकिन दोनों किसमें हो जाते हैं, प्रेसिडेंशियल जैसे यूएसए में है। अब बोला है कि cardial cardinal feature of political system India में कौन सा है, तो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है क्या, तो हो सकता है। पार्लियामेंट्री फॉर्मेट भी हम लोग यहाँ, और यहाँ पे देखिए सुप्रीम पावर जो है किसके पास है, पीपल ऑफ इंडिया के पास है क्या, तो ये भी सही है। क्यों, क्योंकि लोग तो ही चुन के भेजते हैं ना, डेमोक्रेसी इलेक्ट आप रिपब्लिक वगैरह देख लिए। और यूनिफाइड अथॉरिटी दिया जाता है क्या, ये गलत है, यूनिफाइड अथॉरिटी नहीं है यहाँ पे, एक दो तीन सही है। कार्डियल फीचर कौन कौन सा है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, यहाँ पे सुप्रीम पावर पीपल के पास है क्योंकि लोग ही चुनकर भेजते हैं। इंडिया के पास पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ये does not provide unified authority, इसका मतलब सेपरेशन ऑफ पावर भी हम लोग दिए हैं, ऐसा नहीं कि केवल सेंटर सेंटर का ही रूल चलेगा, सेंटर भी है स्टेट भी है, ठीक है, और लोकल लेवल का बॉडी भी है स्टेट के अंदर में देखिएगा तो, तो इस तरह से फेडरलिज्म हम लोग के यहाँ ये है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट दिया है, इंडिया इज डेमोक्रेटिक पॉलिटी, सही है, इंडिया एक सोवरेन स्टेट है, ठीक है। हम लोगों ने देखा कोई भी एक्सटर्नल पावर का यहाँ पे हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, उसको हम लोग बोले थे स्टेट। यहाँ इंडिया जो है एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी भी है, सही है। वेलफेयर स्टेट है कि नहीं ये बताइए, तो एक दो तीन तो सही है और एक दो तीन चार में बताना है। तो वेलफेयर ऑफ स्टेट का डीपीएसपी में चर्चा है क्या, तो हाँ, all of the above is correct, sovereign है, सोशलिस्ट है, सेकुलर है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक है, ठीक है। वेलफेयर ऑफ यहाँ पे पीपुल का भी बात किया गया है डीपीएसपी वगैरह में।
कौन सा इसमें से फीचर नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन का? देखिए तो गवर्नमेंट जो है या कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करेगी, इसलिए हम लोग बोलते हैं हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है। तो ये तो सही है, आपको नॉट बोल रहा है ना। और डेमोक्रेटिक तो सही बात है, डेमोक्रेसी है, क्योंकि इंडिया के लोग ये चुनकर ये सरकार को चुनते हैं। रूल ऑफ लॉ भी है, ये रूल ऑफ लॉ हम लोग कहाँ से लिए हैं ये बताना है। और प्रोसीजर इस्टेब्लिश्ड बाय लॉ कहाँ से लिए हैं, क्या जापान से लिए हैं, और ये क्या इंडिया से, सॉरी ब्रिटेन से लिए हैं बताना है। अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट नहीं है, ऐसा नहीं है कि एक ही मतलब कि राजा वगैरह ये सब टाइप का कुछ नहीं है। तो तीन ऑप्शन समझ गए ना, तो वहाँ से भी एलिमिनेट हो जाएगा, तो ये आप समझ गए होंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या बोला है, फाइव इयर्स के बाद पीपल जो है ना इलेक्ट करते रहते हैं, इसलिए कोई भी अथॉरिटी नहीं है, मतलब कि ऐसा नहीं कि एक बन गए तो हमेशा रहेंगे। सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट जो है ना यहाँ पे पावर कहाँ से लेते हैं, ठीक है, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन से लेंगे ना, कोई भी पावर वहीं से लेंगे, लेकिन इसको चुनते कौन है अगर पूछा जाए तो सरकार मतलब कि पीपल चुनते हैं। देखिए पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हम लोग देखिए यहाँ से लिए हैं आपको यूके से, also known as Westminster model of government, जिसमें कि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का हम लोग बात करते हैं। वहीं ये जो कैबिनेट बन रहा है या सरकार जो बन रही है वो लेजिस्लेचर लोकसभा के प्रति जिम्मेदार रहती है, देख सकते हैं। Not only at the centre but also states में भी रहता है। Constitution is the source of authority for both central government. बोला है कि कौन सा इसमें से करेक्ट है, ये आप ऑप्शन पढ़िए। एसर्शन और रीजन दिया गया है दोस्तों। देखिए पहला बोला है इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, तो सही बात है, हम लोग के यहाँ जो नेता है सरकार है वो चुनी जाती है। इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन है इसका अपना, तो क्या कॉन्स्टिट्यूशन होने से डेमोक्रेटिक कंट्री हो गया क्या? तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्या देखिए तो जो बी बोल रहा है ना कि इंडिया के पास कॉन्स्टिट्यूशन अपना है, तो ये भी सही है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन है तो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट हो जाएगा, ठीक है। देख सकते हैं बहुत सारा ऐसा देश है जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन है लेकिन डेमोक्रेटिक नहीं है, कोई एग्जाम्पल हो तो बताइएगा। देखिए बहुत सही है, इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट डिसीजन गवर्नमेंट्स का इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव लेते हैं जो कि चुना किसके द्वारा जाता है, पीपल के द्वारा। इंडिया में एक रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है। यूनाइटेड किंगडम देखिए एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, लेकिन उसके पास अपना रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, ये ध्यान दीजिएगा। On the contrary non democratic country do have some form of constitution, जो जहाँ पे कुछ ऐसा मतलब कि डेमोक्रेसी नहीं भी है वहाँ पे मान लीजिए कोई और शासन चला रहा है, सेना चला रही हो या सरकार ये सॉरी राजा चला रहे हो, लेकिन वहाँ पे भी कॉन्स्टिट्यूशन है। क्यों? कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब है ना कि कैसे नियम कानून से चलेगा देश, उसके लिए रखा गया है। तो ये स्टेटमेंट ध्यान दीजिएगा। Not a feature of good governance, तो देखिए गवर्नेंस शासन व्यवस्था के लिए कौन सा गुड नहीं है, तो देखिए ट्रांसपेरेंसी होना चाहिए, ठीक, इसलिए तो आपको कौन सा आपको क्या लाया गया बताइएगा, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी एक्ट आया क्या, I T act two thousand. Law का तो होना ही चाहिए। देखिए लॉ बनाने से मतलब है ना कि ऐसा नहीं है कि लॉ केवल आपके लिए फ़ायदेमंद के लिए चीज़ है, ऐसा भी लॉ है मान लीजिए आपको कोई हानि पहुंचा रहा है तो उसके लिए भी नियम बनाया गया है, तो दोनों के लिए ये चीज़ है। अकाउंटेबिलिटी तो होना चाहिए, जिम्मेदारी तो होना चाहिए। तो कौन सा नहीं है, तो रेड टेपिज्म। तो आपको बताना है कि नेपोटिज्म, रेड टेपिज्म ये सब किस चीज़ से रिलेटेड है, करप्शन वगैरह। तो देखिए रेड टेपिज्म का मतलब होता है ना एग्जीक्यूटिव रेगुलेशन विच हिंडर्स और प्रिवेंट्स एक्शन और डिसीजन मेकिंग। मान लीजिए कि आप कोई डिसीजन ले रहे हैं, ठीक है, कोई एक्शन ले रहे हैं, तो एक्सेसिव रेगुलेशन, बहुत ज़्यादा एक्सेसिव वहाँ पे आपको कंट्रोल किया जाने लगे तो या हिंडर करे आपके एक्शन को, प्रिवेंट करे लेने से। तो यहाँ पे not a feature of good governance. हम लोग मान लीजिए कोई डिसीजन लेना चाहते हैं तो उस डिसीजन आसानी से लिया जा सके वेलफेयर ऑफ सोसाइटी के लिए, ऐसा नहीं कि कोई रोक दे। On the other hand accountability, transparency, rule of governance, ये गुड गवर्नेंस का ये चीज़ है। ये कॉमन सेंस से भी ये बहुत सारा चीज़ आप लोग बना सकते हैं। जनरल लाइफ में देखते हैं वेलफेयर स्टेट का मतलब क्या है, कल्याणकारी राज, कल्याण करना है तो देख सकते हैं वेलफेयर वीकर सेक्शन को लिए लाया जाएगा ना, ठीक है। Secure maximum welfare of maximum number, ये कौन सा थ्योरी है ये आप लोग बताएंगे, एथिक्स वगैरह में आप लोग पढ़ते हैं क्या बताएंगे। हेल्थ फैसिलिटीज, ये तो एक छोटा सा टर्म हो जाएगा ना। वीकर सेक्शन जैसे माइनॉरिटी हो गया, मान लीजिए जेंडर डिस्पेरिटी हो रहा है तो वीमेन लोगों के लिए वीमेन एम्पावरमेंट का चर्चा किया जा रहा है। एस सी एस टी हो गए, आपको एल्डरली पीपल हो गए, आपको कुछ डीप लोग हो गए जो दिव्यांगजन होते हैं, तो वे सबको करने के लिए वेलफेयर स्टेट का चर्चा क्या डी पी एस पी हमें क्या बताएगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये सारा चीज़ पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं state is everywhere, it leaves hardly a gap. हर जगह स्टेट है लेकिन एक गैप छोटा सा बहुत ही कम हार्डली है। ये स्टेटमेंट किस चीज़ के एक्सप्लेन करता है, वेलफेयर स्टेट को। क्यों? तो हर जगह है तो इसका मतलब कि हर लोगों के लिए है ना, माइनॉरिटी के लिए भी है। बहुत ही कम छोटा सा गैप है तो उसको फुलफिल भी किया जा सकता है, तो ये वेलफेयर स्टेट का यहाँ पे है। अब देखिए ये कॉमन सेंस से ही बनेगा और कुछ नहीं, और ऑप्शन देख लीजिएगा। पुलिस स्टेट के बारे में ऐसा थोड़े ना बोला जाएगा। हाँ इसमें आप कंफ्यूज, ये दो में कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन डेमोक्रेटिक का मतलब होता है चुना जाना, लेकिन ये चीज़ नहीं है। तो आप देख सकते हैं एलिमिनेशन से बचेगा। Not the philosophy of the constitution of India, कौन सा फिलोसफी हम लोग का नहीं है, तो वेलफेयर स्टेट, सोशलिस्ट स्टेट रहना, पॉलिटिकल इक्वालिटी रखना, सभी को पॉलिटिकल वोट देने का अधिकार सबको मिले, कंटेस्ट करने का, वोट में खड़ा होने का अधिकार मिले, ये सब चीज़ दिए हैं हम लोग, ये राइट टू इक्वालिटी वगैरह सब दिया गया। कम्युनिस्ट स्टेट हम लोग का नहीं है, हम लोग सेकुलर स्टेट है, ये सारा चीज़ आप लोग पढ़ सकते हैं। एडल्ट फ्रेंचाइजी पे हम लोग का चुनने जाने का यहाँ पे दिया गया है। Which of the following statement is correct, तो देखिए इंडिया के पास पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, अभी हम लोग पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देख लिया। प्रेसिडेंशियल यूएसए में है, कॉन्स्टिट्यूशन जो कि प्रेसिडेंशियल नहीं है ये तो गलत है। टाइटुटल मोनार्की, ये मोनार्की तो है ही नहीं, राजशाही थोड़ी ना है हम लोग का, अरिस्टोक्रेसी भी नहीं है। पॉलिटिकल पावर इन इंडिया का मेन सोर्स कौन सा है, तो पीपुल, या आप बोल सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन से लेते हैं ये लोग, और कॉन्स्टिट्यूशन के प्रियम्बल में लिखा है we the people of India से स्टार्ट होता है, इसलिए सोर्स है people. Basic structure feature presidential government का क्या है, कौन सा प्रेसिडेंशियल जो यूएसए में है, दोनों सरकार का भी और स्टेट दोनों का हेड होता है, कौन सा, ये प्रेसिडेंट ही होता है। तो देखिए सिंगल एग्जीक्यूटिव होता है तो वहाँ, या जबकि पार्लियामेंट्री फॉर्म में देखिएगा ना तो यहाँ पे प्रेसिडेंट अलग लेवल पे हैं और यहाँ पे पीएम जो है अलग लेवल पे हैं। तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और पीएम दो होते हैं, और ये स्टेट के हेड होते हैं और ये सरकार के हेड होते हैं पीएम गवर्नमेंट के, ये ध्यान रखिएगा। लोकसभा राज्यसभा तो हमने बता ही दिया कौन किसके प्रति रिस्पॉन्सिबल है, वो सब डिस्कस हो गया। रिकॉल करते चलिएगा वीडियो को पॉज कर करके। Main feature of presidential form of government क्या है, तो देखिए एग्जीक्यूटिव का हेड कौन होगा, ये प्रेसिडेंट होंगे, सही बात है।
प्रेसिडेंशियल का बात हो रहा है और प्रेसिडेंट ही है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को भी अपॉइंट करेंगे, तो मतलब कि ये एग्जीक्यूटिव के भी हेड है और स्टेट के भी हेड है। President can not dissolve the legislature, लेकिन लेजिस्लेचर को डिजॉल्व नहीं कर पाएंगे, तो ये करेक्ट है सब यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं। In which country was the presidential form of government first form, कहाँ पे सबसे पहले हुआ? यूएसए में हुआ, देख सकते हैं। Executive power whole government is based in the president में रहता है, दोनों के शासन के वहीं रहते हैं। Democracy of India is based on the fact that, India का जो डेमोक्रेसी है जैसे लोग चुन के भेज रहे हैं सरकार के लिए, तो ये किस चीज़ पे बेस्ड है, किस फैक्ट पे है कि हम लोग पास रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है क्या, क्या फंडामेंटल राइट्स को हम लोग प्रोवाइड किए हैं क्या, या पब्लिक जो है enjoy the right to choose the change the government. तो ये बात सही है, हम लोग सरकार को बाद में चेंज कर सकते हैं अगर सरकार सही काम नहीं कर रही है, इसलिए ये कंट्रोल भी ये पीपल के पास है, be the people of India, ये आप लोग समझ सकते हैं। डीपीएसपी ये सब तो एक फीचर है, तो सी वाला आंसर हो जाएगा, यही हम लोग का डेमोक्रेसी है। रिपब्लिक और डेमोक्रेटिक में क्या अंतर है ये आप लोग कमेंट बताइएगा। डेमोक्रेसी तो हो गया कि पीपल चुनेंगे, रिपब्लिक क्या है, क्या इलेक्टेड होगा ये बताइए ना। Democracy superior virtue lies in the fact that it calls in activity, तो डेमोक्रेसी का सुपीरियरिटी कहाँ पे आएगा, ठीक है, तो वही है कि चुनेंगे लोग। देखिए the method of standing executive, ये सुपीरियर इंडिविजुअल विद डायनेमिज्म डिवीजन, और ये दे रहा है a band of dedicated party worker, तो पार्टी वर्कर का एक बैंड है, उससे कोई मतलब नहीं। देखिए intelligence and character of ordinary man and women, तो देखिए ये क्या बोला है, सुपीरियरिटी का बोला है डेमोक्रेसी में। मान लीजिए डेमोक्रेसी किसका हम लोग सुपर बोलेंगे, जिस जो वहाँ के आदमी डेमोक्रेसी में चुन रहे हैं ना, तो जो सिटीजन है, जो मेन है, वीमेन है, उन लोग के पास अगर यहाँ पे कैरेक्टर अच्छा है तो वो लोग सरकार को अच्छा चुनेंगे, पढ़े लिखे हैं, इंटेलिजेंस है, तो ये, ये आंसर हो जाएगा। बहुत ही बेसिक लेटर में मैंने बता दिया, इसको वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। इंडिया एक रिपब्लिक है, देखिए अभी डेमोक्रेसी देखें, अब रिपब्लिक देख रहे हैं, उसका क्या मतलब है, तो रिपब्लिक का मतलब होता है ना राज, सॉरी गणतंत्र, मतलब कि राजतंत्र नहीं है, तो गणतंत्र है मतलब हम लोग के यहाँ कोई राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, ठीक है। सुपर थर्टी मूवी का डायलॉग मार दिया मैंने, देख सकते हैं इंडिया एक रिपब्लिक है, मतलब कि हम लोग के यहाँ राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, ठीक है, वो कोई और बनेगा जो कि इलेक्शन से आएगा, ठीक है। और मान लीजिए ये इलेक्शन से आएगा, ये बात सही है, लेकिन इनडायरेक्ट आएगा, डायरेक्ट आएगा, कौन इलेक्ट करेगा, ये चीज़ वो बताता है आपको डेमोक्रेसी। अगर लोग चुन रहे हैं तो डेमोक्रेटी। इंडिया रिपब्लिक है, इसका मतलब है कि जो हेड ऑफ स्टेट है ना वो इलेक्ट हो गए हैं, इलेक्शन होगा उनका। गणतंत्र का मतलब इलेक्शन हेड ऑफ स्टेट का। डेमोक्रेसी का मतलब पीपल चुन के भेज रहे हैं, बस इतना बेसिक समझिएगा ना तो हो जाएगा। इंडिया जो है ना कॉन्स्टिट्यूशन उसका फेडरल है, बोल रहा है इसमें से कौन ये बताता है कि फेडरल है। फेडरलिज्म मैंने बताया ना, स्टेट और ये पावर ऑफ सेपरेशन हो जाता है स्टेट और सेंटर के बीच में, तो डी नंबर देख लीजिएगा। देखिए फेडरलिज्म में भी बहुत सारा चीज़ आता है कि जो हम लोग का पावर, देखिए यहाँ पे मैं समझाता हूँ फेडरलिज्म।
देखिए दोस्तों, तो फेडरलिज्म में यहाँ पे देखिए पहले सेंटर में जा रहा है, फिर स्टेट में जा रहा है, लेकिन कुछ ऐसा चीज़ है, बहुत सारा पावर है जो सेंटर को ज़्यादा दिया गया है। तो ये बोला जाता है कि जो हम लोग का इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन है वो थोड़ा सा bend toward the centre, union features या यूनियन पावर ज़्यादा है, ये मेंस का टॉपिक्स है, तो इसीलिए बोला जाता है। जैसे कि आप देखते होंगे ऑल इंडिया सर्विस कौन बनाता है, सेंटर बनाती है ना, I S I P S, तो ये हो गया। बहुत सारा चीज़ है। सिटीजनशिप कौन देता है, सेंटर देता है। उस तरह से इमरजेंसी कौन लगाएगा नेशनल लेवल पे, स्टेट में लगेगा, तो ये सब सेंटर करेगी। उस तरह से बहुत सारा चीज़ है जो कि आप लोग मेंस में देख लेंगे। तो ये है यूनिटी और फेडरल देख सकते हैं। यूनिटी का मतलब जहाँ पे कि यूनी मतलब कि यूनियन लेवल पे गवर्नमेंट हो, लेकिन हम लोग का दोनों है, तो ये है। There is a distribution of power है सेंटर और स्टेट के बीच में, और यहाँ पे सेंटर का देखिए, लेकिन एक चीज़ है, स्टेट जो है ना सबऑर्डिनेट नहीं है, ठीक है। ये provision for the distribution of power between the union state, और इसको फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन सेवन शेड्यूल हम लोग बताया था, यूनियन लिस्ट, सेंट्रल और सॉरी आप ये स्टेट लिस्ट और concurrent list. Residuary power union के पास था, जैसे कि स्पेस रिसर्च वाला हम लोग बताता है। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन कैसा है, फ्लेक्सिबल है रिजिड है? नहीं, ना ही फ्लेक्सिबल है ना ही रिजिड है, दोनों के बीच का एक ब्लेंडिंग मिक्सर है। तो ये पार्टली रिजिड पार्टली फ्लेक्सिबल कि नाइदर रिजिड नॉट फ्लेक्सिबल, तो ये कन्फ्यूजन वाला है। तो पार्टली रिजिड पार्टली फ्लेक्सिबल, ठीक है, ऐसा नहीं है कि एकदम रिजिड भी नहीं है एकदम फ्लेक्सिबल भी नहीं है, थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी है, अमेंडमेंट भी कर सकते हैं। और इतना भी ज़्यादा रिजिड नहीं है कि आप कोई चीज़ चेंज करना चाहते हैं। अब मान लीजिए पुराना ज़माना का कोई चीज़ चला रहा है, अब नया ज़माने के अकॉर्डिंग चेंज करना है तो उसको भी कर सकते हैं। तो थोड़ा सा रिजिड थोड़ा सा फ्लेक्सिबल दोनों के बीच का मिक्सचर है, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। आर्टिकल नंबर 368 पार्ट नंबर 20 है, क्या बताइएगा, टू थर्ड मेजोरिटी से क्या स्पेशल मेजोरिटी बोला जाता है, तो ये सारा चीज़ आप लोग देख लीजिएगा। ये सब आपको आगे भी हम लोग डिस्कस करेंगे, तो इसीलिए अमेंडमेंट वगैरह कर सकते हैं, तो ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी भी है और रिजिड भी नहीं है, ठीक है। और यहाँ बोला है कौन सा डिफ्रेंशिएट है इंडिया का पार्लियामेंट्री सिस्टम और ब्रिटिश पार्लियामेंट्री सिस्टम है। मैंने बताया था ब्रिटेन के पार्लियामेंट्री सिस्टम में जो है आपको क्या था, जुडिशियल रिव्यू नहीं था, तो ये वही वाला चीज़ है, फिर से रिपीट हो गया। तो यहाँ पे देख लीजिएगा बेसिक स्ट्रक्चर कब कहाँ से आया, केशवानंद भारती केस वगैरह। देखिए असर्शन और रीजन पूछा जा रहा है। कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना इंडिया का फेडरल सिस्टम देता है, तो सही बात है, यूनियन और स्टेट में हम लोगों ने देखा डिवाइड होता है। और it has created a very strong centre. देखिए वेरी स्ट्रॉन्ग तो नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पे झुका तो है, तो यहाँ पे ये ट्रू आर फॉल्स हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे क्या बोल रहा है देखिए, constitution of India provides a federal government और ये क्रिएट किया वेरी स्ट्रॉन्ग सेंटर, तो ये भी सही क्यों बोला है, देखिए दोनों सही है और लेकिन एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है ये। फेडरल का मतलब ये नहीं होता, फेडरल का मतलब सेपरेशन ऑफ पावर, लेकिन स्ट्रॉन्ग सेंटर बनाया गया है। देखिए ये टर्म थोड़ा सा वेरी पे कंफ्यूजन हो रहा था, सेंटर तो स्ट्रॉन्ग है क्यों, बहुत सारा पावर दिया गया है जो कि स्टेट को नहीं दिया गया है, रेसिडरी पावर भी देख सकते हैं। देखिए बी आर अंबेडकर जो है ना, constitution can be both unitary as well as federal according to requirements of time, ये बोले थे बी आर अंबेडकर की आप जिस जिस तरह का टाइम आए उस तरह से होना चाहिए, इसीलिए सेंटर को ज़्यादा पावर दिया गया। मान लीजिए कहीं पे इमरजेंसी लग गया तो कौन उसको स्टेट में अगर लग गया किसी इलाका में या कहीं पर अटैक हो गया तो कौन देखेगा, तो सेंटर ही देखेगा ना, वहाँ का तो गिर जाएगा सरकार, तो इसलिए बोला गया था समय और जो स्थिति है उसके अकॉर्डिंग। तो बी आर अंबेडकर का याद रखना है। और बी आर अंबेडकर ने सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन किसको बोला है, आर्टिकल नंबर बत्तीस कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज को बोला है। लेकिन सोल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन प्रियम्बल को कौन बना था, के मुंशी थे, क्या बताइएगा। देखिए ये नॉर्मल समय में ये frame to work as a federal बनेगा, और अगर मान लीजिए वार और इमरजेंसी आया तो उस समय इसको यूनिटी सिस्टम बना दिया जाएगा, इसी के ये स्टेटमेंट बता दिया गया। देखिए federalism is not practical in India, ऐसा थोड़ी ना, फेडरलिज्म को हम लोग तो अपना ही लिए हैं। फिर India is not a federal state, देखिए ये फेडरल स्टेट नहीं है, इंडिया तो फेडरल स्टेट है ना, तो दोनों ये गलत लग रहा है। अब देखिए इसमें क्या है, A is true but R is false, federalism is not practical in India. अब क्यों नहीं बोला, देखिए इसमें एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। India is not a complete federal state because some provision in the Indian constitution give it a unitary character. अब देखिए इसलिए बोल रहा है, देखिए दूसरा तो एकदम गलत है कि इंडिया तो फेडरल है ही, तो इसमें ऐसा ऑप्शन रहता है ना कि एक मतलब कि अगर गलत है, दोनों तो गलत देता नहीं है, तो आप आर को जहाँ भी गलत देखेंगे ना तो बस एक ही ऑप्शन आता है, तो उसके अकॉर्डिंग इसको देख लीजिएगा। और प्रैक्टिकल फेडरलिज्म इंडिया में क्यों नहीं है, क्योंकि यूनिटी दिया गया है ना, वहीं इमरजेंसी वाला एक्सेप्शन देकर ये बताया जा रहा है। केसी वेयर का क्या है, इन्होंने बोला कि इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन क्वासी फेडरल है, तो वही चीज़ है, क्वासी फेडरल क्या बोलता है, फेडरलिज्म पूरी तरह से नहीं है, थोड़ा सा क्वासी है, मतलब कि सेंटर को थोड़ा ज़्यादा पावर वगैरह है, दोनों के बीच में तो है ही। देखिए ये इंडिया को क्वासी फेडरलिज्म भी बोला जाता है। इंडिया पॉलिटी में देखिएगा तो कौन सा फीचर है जो कि फेडरल कैरेक्टर इंडिया को बताता है, तो देखिए फेडरल कैरेक्टर का मतलब क्या है, इस सेंटर और स्टेट के बीच में आपको मतलब कि पावर तो डिवीजन है, उसके बाद और देखना है। देखिए union legislature has elected representative from constituent unit. देखिए अब मान लीजिए यूनियन में कोई लेजिस्लेचर आ रहा है, एमपी वाले हैं, कुछ भी हैं, तो इलेक्ट होकर आ रहे हैं, तो इससे क्या हम लोग का मतलब कि ये बन जाएगा क्या, आपको क्या बोलते हैं, फेडरल बन जाएगा क्या? नहीं, ये तो ऐसा कोई मतलब नहीं है, इलेक्शन से कोई मतलब नहीं है। देखिए union cabinet can have elected representative from regional party, ये भी नहीं है, सब बकवास है। फंडामेंटल राइट्स कोर्ट्स के द्वारा इन्फोर्सेबल है, तो ये तो हम लोग का वो हो जाएगा ना कि मतलब कि स्टेट के अगेंस्ट में पावर दिया गया है फंडामेंटल राइट, तो ये इसके पॉलिटी इसको थोड़े ना बोलते हैं, आपको क्या बोलते हैं, ए फेडरल सिस्टम। फेडरल सिस्टम का मतलब होता है ना जिसमें कि स्टेट और सेंटर के बीच में पावर हो। और देख सकते हैं यहाँ पे जो पहला स्टेटमेंट है ना, जुडिशरी का इंडिपेंडेंस सेफ गार्ड किया जा रहा है। तो मान लीजिए जुडिशरी जो है ना उसका इंडिपेंडेंस सेफ गार्ड किया जा रहा है, मतलब कि उसका कहीं पे भी किसी पे डिपेंडेंट नहीं हो। मान लीजिए स्टेट पे डिपेंडेंट नहीं हो तो स्टेट के पक्ष में अपना निर्णय डिसीजन देगी, सेंटर पे रहेगी तो सेंटर पे देने लगे, इसलिए इसको इंटरडिपेंडेंट बनाने का बात किया गया है। ये एक फेडरल मतलब कि फेडरल जो हम लोग देख रहे हैं फेडरलिज्म, उसका एक फीचर है, लेकिन ये नहीं है कि इलेक्शन से आ जाएंगे तो ये नहीं, सेपरेशन ऑफ पावर एक तो हो जाता है। तो ये बहुत ही मतलब कि सावधानी केयरफुली से ऑप्शन पड़ेगा। यूपीएससी 2021 का क्वेश्चन है, देख सकते हैं। इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी जो है एक एसेंशियल कंडीशन है। क्यों? जुडिशरी जो है यहाँ पे इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन करता है। अगर मान लीजिए यूनियन के पास अगर ये डिपेंडेंट हो जाए तो फिर तो यहाँ पे सिस्टम में आपको क्या मिल जाएगा, फेडरल में केवल यूनियन यूनिटरी बन जाएगा ना, इसलिए नॉट ए फेडरल कैरेक्टर कौन सा नहीं है। देखिए पावर का तो बनना ये तो है, फिर देखिए इंटायरली रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन, तो मान लीजिए रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन हम लोग का है तो इसीलिए फेडरल है। क्यों? तो कॉन्स्टिट्यूशन में ही सेंटर का पावर का ये सब डिवीजन किया गया ना। सिटीजन सिंगल सिटीजनशिप ये भी आपका मतलब कि एक चीज़ है, लेकिन ये यूनिटरी पावर में आता है। क्यों? तो देखिए मान लीजिए स्टेट का भी तो पावर है, लेकिन यहाँ पे सिटीजन्स को कौन दे रहा है, तो भारत सरकार दे रही है, तो स्टेट का यहाँ पे नहीं है, इसलिए फेडरल का ये पावर नहीं माना जाएगा। लेकिन जुडिशरी वाला जो हम लोगों ने देखा वो माना जाएगा। अगर ये क्वेश्चन बनाए होते ना तो आप निकाल सकते थे, भले आप कन्फ्यूज नहीं होते एग्जाम हॉल में तो, या प्रेशर नहीं होता तो। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि एग्जाम में काम एंड कूल माइंडेड रखना। इंडिया का फेडरल देखिए सिस्टम जो है ना ये किस किस तरह से मिलता है। तो देखिए रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन हम लोग देखा, ये रिटर्न वाला तो हो गया तो रिजिड नहीं होगा। सुपरमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ये भी सही होना चाहिए। गवर्नर के अपॉइंटमेंट ये तो ये फेडरलिज्म में यूनिटी फीचर में आ जाता है, मतलब कि सेंटर को ज़्यादा पावर ये मिल जाता है। देखिए पावर का डिसेंट्रलाइजेशन होना तो ये सेपरेशन ऑफ पावर ही बोल रहा है, ये सही हो जाएगा। प्रेसिडेंट्स का अप्रूवल ऑन स्टेट बिल, इसको अभी होल्ड पर रखिए। कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस होने सुप्रीम कोर्ट। अब देखिए एक, एक तीन और पाँच जहाँ पे है वो तो होगा, एक तीन पाँच। देखिए सॉरी क्या पूछा था, found in Indian federal system, India unitary element, sorry ये यूनिटी पूछा था। तो ये एक तीन पाँच अभी तक हम लोग देखा ये केवल फेडरल का ये है, यूनिटी का नहीं है। देखिए यूनिटी का मतलब केवल यूनियन सरकार गवर्नमेंट जो इंडिया है वो ले पाए, स्टेट का उसमें पावर नहीं हो। तो देखिए अगर रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन कर देंगे ना तो ये, ये हो सकता है। देखिए अब यहाँ पे सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है तो दोनों के बीच में पावर मिलेगा ना, तो वो तो यूनिटी नहीं होगा। देखिए ये एजेंट ऑफ गवर्नर वाला जो था ना, यहाँ पे देखिए अपॉइंटमेंट गवर्नर, तो गवर्नर का अपॉइंटमेंट कौन करते हैं, ये आपको यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है ना। तो चार नंबर जहाँ पे होगा वो तो होगा ही होगा इसमें यूनिटी में। चार देखिए तो बस इसी से निकल जा रहा है आंसर, चार छः और सात। चार के बाद देखिए स्टेट बिल जो आता है ना उसका मान लीजिए प्रेसिडेंट के अप्रूवल के लिए आता है, ये रिजर्वेशन ऑफ बिल ये आपको गवर्नर के द्वारा जो रखा जाता है तो ये भी है। और आपको देख सकते हैं अगर कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस आता है तो वहीं तो बोला जा रहा था, बी आर अंबेडकर वहीं तो बोले थे कि आपको जो भारत की सरकार है फेडरल भी रहेगी, यूनियन यूनिटरी भी रहेगी। कब? तो मान लीजिए जब कभी आपको वार हो गया, कोई इमरजेंसी क्राइसिस आ गया, तो ये सात नंबर भी है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट एक होगा तो ये इंडिपेंडेंट वाला वो तो आपको फेडरल में आ जाएगा। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ये एलिमिनेशन से भी यूज करके देख सकते थे। देखिए दो गवर्नमेंट बनाने के बाद किया गया था, डिवीजन ऑफ पावर होगा, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होगा, rigidity of constitution, independent judiciary, bicameralism लाना, तो ये तो वही चीज़ है ना, लोकसभा राज्यसभा, तो ये आपको फेडरलिज्म ही है एक तरह से। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन देखिए लार्ज लार्ज ये नंबर ऑफ यूनिटी फीचर भी है, जैसे जैसे क्या स्ट्रॉन्ग सेंटर को बना दीजिएगा तो ये यूनिटी हो गया ना, एक को मिल गया। सिंगल सिटीजनशिप, सिंगल कॉन्स्टिट्यूशन है, तो ये सब हम लोग का यूनिटी फीचर है। Flexibility of constitution, integrated judiciary, appointment, देखिए एक होता है इंडिपेंडेंट जुडिशरी, तो ये फेडरल सिस्टम का ये है, लेकिन इंटीग्रेटेड का बात किया जाए जैसे सुप्रीम कोर्ट जस्ट उसके आप मतलब कि इसमें देखिएगा सबऑर्डिनेट तो नहीं है, लेकिन बहुत सारा पावर मतलब सुप्रीम कोर्ट में जो केस नहीं होता है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट वाला सुप्रीम कोर्ट में जाता है, कुछ ये अपना फॉलो करने के लिए रूल्स भेज सकती है, तो ये इंटीग्रेटेड वाला है ना। फिर इसके नीचे आप देखते हैं डिस्ट्रिक्ट जज वगैरह, तो ये इंटीग्रेटेड जुडिशरी है, यूनिटी फीचर है, लेकिन इंडिपेंडेंट वाला जो जुडिशरी है ये आपको फेडरल का सिस्टम का यूनिटी अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर जो है ये भी आपको यूनिटी है। ऑल इंडिया सर्विस का गठन ये हम लोगों ने पहले भी देखा था। इमरजेंसी प्रोविजन में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो ज़्यादा पावरफुल हो जाती है, तो उसको यूनिटी वाला में डाल सकते हैं। देखिए मेंस में आएगा तो ये सारा लिख सकते हैं। यूनिटी एलिमेंट इसमें से कौन कौन सा है, देखिए डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर कर रहे हैं ना, तो ये तो फेडरलिज्म का पावर है। गवर्नर का अपॉइंटमेंट करना ये सही है। इक्वल अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन इन राज्यसभा, देखिए अब ये जुडिशियल रिव्यू तो जुडी ये ऑल इंडिया सर्विस ये आ जाएगा। अगर जो नहीं समझ में आ रहा है उसको रोक दीजिए। ऑल इंडिया सर्विस यूनिटी है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कर रही है, तो दो पाँच बाई कैमरा लेजिस्लेचर ये अगर करते हैं तो ये तो फेडरलिज्म आएगा। तो दो पाँच देख लीजिए कहाँ पे भी है, दो पाँच यहाँ पे है, तो बस आपका आंसर भी निकल जाएगा। दो और पाँच यहाँ पे भी है, लेकिन देखिए तीन और चार में हम लोग देख लेते हैं, तीन और चार में देखिए तीन नंबर बोला है ना, राज्यसभा में अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन जो दिया जा रहा है, तो मान लीजिए इक्वल नहीं है, तो मान लीजिए आप सेंटर को ज़्यादा दे रहे हैं या स्टेट को कम दे रहे हैं या किसी को ज़्यादा, तो अगर ज़्यादा कम दे रहे हैं तो वहाँ पे फिर यूनिटी आ गया ना, इक्वल नहीं है तो तीन वाला हो जाएगा, तो बस बी आंसर निकल गया। चार में जो दिया हुआ है ना जुडिशियल रिव्यू, तो ये आपको फेडरल का ही है। मान लीजिए कोई भी गलत कर रहा है तो उस पर अगर आप लगाम कस रहे हैं तो ये अच्छा ही चीज़ है, ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पे बोला कौन सा करेक्ट है फेडरल सिस्टम के बारे में, तो जो हमारा संविधान है वो फेडरल सिस्टम को इंट्रोड्यूस करता है, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट ये बताना है। क्या स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेटर है, यूनिटी बायस है, तो ये भी सही लगना चाहिए हम लोग को जो इंडिया इंडिया में यूनियन और स्टेट लेजिस्लेचर जो है सोवरेन है, तो ये सही है क्या बताइए। और लेजिस्लेटिव, फाइनेंशियल और जुडिशियल पावर जो है ना वो डिवाइड किया गया यूनियन और यूनिट इस यूनिट में, ये वाला तो सही होना चाहिए, चार तो एकदम सही होना चाहिए। तो देखिए एक और दो जो है ना यहाँ पे क्या बोला था, करेक्ट पूछा था। अब देखिए ये पहला तो एकदम करेक्ट था कि जो हम लोग का गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर क्या होगा, ये फेडरल सिस्टम तो यही बताता है ना कि सेंट्रल लेवल पे होगा, स्टेट लेवल पे होगा, ठीक है। ये बोलता है स्ट्रॉन्ग एडमिनिस्ट्रेटर तो है ही, ये दूसरा भी सही है, लेकिन यहाँ पे जो बोला है ना तीसरा ऑप्शन, देखिए इसको अच्छे से समझिए, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला ऑप्शन दिया हुआ है। तो क्वेश्चन इसलिए हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, इससे थ्योरी भी क्लियर हो रहा है और हम लोग का कंसेप्ट भी और क्वेश्चन का भी प्रैक्टिस। बोथ यूनियन और स्टेट दोनों सोवरेन है, तो ऐसा थोड़ी ना है, स्टेट के पास कुछ लगाम वगैरह भी है, तो ये देख सकते हैं। और लेजिस्लेटिव, फाइनेंशियल और जुडिशियल पावर डिवाइड है यूनियन और इट्स यूनिट के बीच में, तो ये नहीं है। जुडिशियल पावर तो उसके पास चल जाता है ना सरकार, जुडिशरी के पास। देखिए इंडिया का जो कॉन्स्टिट्यूशन है फेडरल सिस्टम बताता है बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट का, क्यों तो पावर का डिस्ट्रीब्यूशन है। आर्टिकल नंबर देख सकते हैं दो सौ चौवालीस पैंतालीस से लेकर पचपन, तो ये सेंट्रल स्टेट रिलेशन वाला जो टॉपिक आता है ना उसमें आप लोग लिख सकते हैं। लेजिस्लेटिव पावर का डिस्ट्रीब्यूशन तो है, और देखा जाए यहाँ पे citizenship, appointment of governor by president, power of parliament to legislature on any matter of state list, ठीक है। और इमरजेंसी में देख सकते हैं, और मान लीजिए कि नेशनल इंटरेस्ट में लेना हो तो वो सब है, यूनिटी सिस्टम बन जाता है। वन एंड टू करेक्ट है, थ्री एंड फोर इनकरेक्ट है, क्यों तो देखिए स्टेट का लेजिस्लेचर के पास जो है ना यहाँ पे फॉरेन और डिफेंस मैटर को लेकर सोवरेन नहीं है। तो मान लीजिए कोई देश के साथ हम लोग सोवरेनिटी मेंटेन करना चाहते हैं, कोई राज्य मान लीजिए बिहार है और नेपाल के साथ कुछ करना चाहते हैं बहुत ज़्यादा, तो इंडिया उसमें हस्तक्षेप कर देगा, ये उसके पास पूरा सोवरेनिटी नहीं है दो मैटर को लेकर, डिफेंस में भी नहीं है। तो ये जो पावर है ना यूनियन पार्लियामेंट के पास आता है, इसलिए हम लोग यूनिटी फीचर वगैरह देखें ना।
Only union is sovereign and not the state, ये भी बोला जाता है ना कि यूनियन ऑफ स्टेट बोलते हैं क्या, कि फेडरेशन ऑफ स्टेट बोलते हैं, जल्दी इसको बताइए, ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। और एक मैंने बताया था indestructible union of destructible states, ये चीज़ को आपको बताना है, ये हम लोग डिस्कस कर चुके हैं क्या मतलब होता है। One hierarchy in the judicial system, देखिए not the division of judicial power. Judicial power का ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट को अलग हाई कोर्ट को अलग दिया गया है, यहाँ पे एक हायरार्की है, सुप्रीम कोर्ट के भले आप ये आएगा ये हाई कोर्ट, लेकिन पावर का ऐसा कुछ नहीं है डिवीजन, तो ये चीज़ आप देख सकते हैं। बोल रहा है कि इसमें से कौन जो है ट्रू नहीं है यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के बारे में। यूनिटी फॉर्म मतलब जैसे कि सिंगल सिटीजनशिप वो सब हो गया, तो कौन नहीं है। देखिए swift decision, flexible, ideal for large countries और यूनिफॉर्मिटी ऑफ लॉज। तो देखिए लॉज में यूनिफॉर्मिटी तो आएगा, अगर आप यूनिटी गवर्नमेंट लाते हैं तो मान लीजिए स्टेट वगैरह ये नहीं करेंगे विरोध वगैरह, तो जो सरकार बोल देगी आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उस तरह से जो भी देश की है तो वो हो जाएगा, तो ये तो करेक्ट है। अब देखिए जो डिसीजन लेना चाहेंगे वो हो जाएगा, क्योंकि कोई विरोध करने वाला नहीं होगा। अब मान लीजिए जो लोकसभा में मेंबर आ रहे हैं चुन के, तो कहीं कहीं राज्य से भी तो आ रहे हैं ना, राज्यसभा में तो स्टेट के आ ही रहे हैं, तो ये सारा चीज़ इसी में तो मिनिस्टर वगैरह बनते हैं ना, तो ये चीज़ देख सकते हैं। तो पहला भी सही है। और फ्लेक्सिबल, देखिए यूनिटी फॉर्म बनेगा तो मान लीजिए कि केवल एक ही सरकार जो सेंट्रल लेवल पे है वो करेगी, तो फ्लेक्सिबल थोड़ी ना होगी, थोड़ा रिजिड हो जाएगी ना। तो बस, तो ये सब आपको बोला है कि नॉट बताना है, तो अगर लार्ज कंट्री है, बहुत बड़ा कंट्री है, तो उसके लिए ये unity form of government which are not true for unity government वहाँ पे सूटेबल नहीं है लार्ज कंट्री के लिए। देखिए यूनिटी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का क्या, strong centre, single citizenship, flexibility of the constitution, emergency provision, single citizen, integrated judiciary, all India services, ये सब आता है। देखिए it can not be over rightly it said that it is ideal, मतलब ये एग्जैक्टली नहीं बोला जा सकता है। तीन स्टेटमेंट से भी एलिमिनेट हो गया था। ये कंट्री पे डिपेंड करता है, हो सकता है कोई ऐसा कंट्री हो जो कि यहाँ पे उसको मतलब अपना अच्छा से चला ले यूनियन गवर्नमेंट को। ठीक है, यहाँ देखिए असर्शन और रीजन दिया गया है। जो इंडिया के राष्ट्रपति हैं क्या इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं कि डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं, ये बताना है। और पार्लियामेंट सिस्टम जो है, पार्लियामेंट्री सिस्टम इंडिया का, वो कंबाइंड है विथ रिपब्लिक रिपब्लिकनिज्म, ठीक है, ये आपको बताना है। तो देखिए जो इंडिया के प्रेसिडेंट हैं वो कैसे ये आपको इलेक्ट होते हैं ये बताना है। तो देखिए वो इनडायरेक्ट इलेक्शन से ही होते हैं, ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्ट वोट दीजिएगा राष्ट्रपति को, कौन राष्ट्रपति खड़ा हो रहा है, नहीं, तो आपके द्वारा जो राज मतलब कि जो एमपी लोग चुन के जाते हैं ना उन लोगों का बताना है, उन लोग को होता है। आपको बताना है कि इलेक्टेड में एमपी केवल होते हैं कि आपको नॉमिनेटेड वगैरह भी होते हैं, इस चीज़ को भी बताना है, ठीक है। अब देखिए तो वो तो मतलब कि इनडायरेक्टली हो रहा है या डायरेक्टली, तो इनडायरेक्टली हो रहा है सही है। और पार्लियामेंट्री सिस्टम में क्या बोला गया है कि हम लोग रिपब्लिकनिज्म को ये फॉलो करते हैं, क्यों? तो डायरेक्टली सॉरी डेमोक्रेटी और डेमोक्रेसी और रिपब्लिक में मैंने आप अंतर बताया भी था कि कोई भी है यार मतलब कि हेरिडिटरी यहाँ पे राजा नहीं बनेगा, ये कोई भी शासन नहीं करेगा, वो हम लोग के पास इलेक्ट होकर आएंगे। तो ये उसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, दोनों स्टेटमेंट करेक्ट भी है, ये आप लोग इसको वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। कोई भी हेरिडिटरी रूलर नहीं होगा, इसका मतलब रिपब्लिक होता है।
डेमोक्रेसी का मतलब कि चुनेंगे हम लोग, people be the people of India. Assertion और रीजन आ गया। देखिए political parties are life blood of democracy. देखिए जो हम लोग के यहाँ मतलब कि लोकतंत्र है उसका सही है, पॉलिटिकल पार्टी ब्लड है, लाइफ ब्लड है, लाइफ लाइन बोला जा सकता है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको मतलब पॉलिटिकल पार्टी लाइफ ब्लड है डेमोक्रेसी का, तो ऐसा नहीं कि ये गलत नहीं कर सकते, ये भी गलत कर सकते हैं अपने फायदे के लिए, लेकिन ये बोला जाता है सही है। Normally people blame political parties for bad governance, क्या ये सही है कि कौन सही है ये बताना है। देखिए तो कुछ पार्टी है जो कि मतलब कि ये करती है, मतलब कि <clears throat> गलत भी काम करती है। तो देखिए जो बी में ऑप्शन बोला है ना कि बैड गवर्नेंस जो होता है वो मतलब अच्छी शासन व्यवस्था नहीं चल रही है, तो क्यों नहीं चल रही है, तो सरकार ही मतलब कि पॉलिटिकल पार्टी जो है वहीं तो सरकार बनाती है ना, तो ये उसी के कारण नहीं चले। तो ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है, दोनों करेक्ट है और इसका एक्सप्लेनेशन भी है, इसलिए लाइफ ब्लड बोला जाता है। मान लीजिए कि ब्लड ही हम लोग का ब्लड में कोई अशुद्धि आ जाए तो हार्मफुल है ना, तो पॉलिटिकल पार्टीज गवर्नेंस को यहाँ पे देखिए बैड गवर्नेंस के लिए मतलब कि गवर्नेंस सही होगा कि गलत होगा, यही मतलब कि पॉलिटिकल पार्टीज ही हैं और लोग उसी को मतलब कि ब्लेम भी करते हैं, वोट किसी को देते हैं ये तो अलग बात है, लेकिन ब्लेम करते हैं। और लाइफ ब्लड भी है, यहाँ पे आप लोग इसको मतलब कि पढ़ सकते हैं क्या बोला है, political parties life blood of democracy है। डेमोक्रेटिक सिस्टम में क्या होता है, हम लोग चुनते हैं गवर्नमेंट को, पीपल वोट देते हैं। देखिए party less democracy in India, तो यहाँ पे जब राम मनोहर लोहिया और Mahatma Gandhi, sorry C O D Mahatma Gandhi और जयप्रकाश नारायण, ये कोई भी पार्टी से नहीं थे। देखिए महात्मा गांधी कोई पार्टी नहीं बनाए थे, आईएनसी के लिए दूसरे ही कोई बनाए थे, भले उसको लीडरशिप करने का कर रहे थे। क्या महात्मा गांधी ने ये भी बोला था कि आज़ाद हो जाएगा देश तो आईएनसी को, इंडियन नेशनल कांग्रेस को ख़त्म कर दिया जाएगा, डिस्पेंडन कर दिया जाएगा, हम लोग सबको देखे थे। देखिए जयप्रकाश नारायण किसी पार्टी से जुड़े थे क्या, पार्टी लेस डेमोक्रेसी, सॉरी क्या बोला है, हु हैज़ प्रपोज्ड, किसने बोला कि डेमोक्रेसी में पार्टी कम से कम होना चाहिए, पार्टी लेस डेमोक्रेसी, महात्मा गांधी और जयप्रकाश नारायण इसको सपोर्ट किए थे। देखिए यहाँ पे हम लोग का क्वेश्चन है असर्शन और रीजन, तो आरएस में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों। ठीक है यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, सॉरी ये थोड़ा सा जूम हो गया, छोटा हो गया, हम बताते हैं इसको। देखिए तो क्या है पहला ऑप्शन, देखिए इसको पढ़िए, बोला जा रहा है प्राइमरी ऑब्जेक्टिव जो है ना इंडिया के फेडरल डिजाइन का, वो बोला है कि एक नेशन होना चाहिए जिसमें कि बहुत सारा यहाँ पे पार्ट्स और ये देखिए नेशनल इंटीग्रेशन को प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है। और ये बोला है कि accommodation of diversity has built a stronger not weaker Indian nationhood. अब मान लीजिए जो हम लोग के यहाँ बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी जा रहा है, देखते हैं बहुत सारा रिलीजन है, बहुत सारा कास्ट है, बहुत सारा कल्चर है, बहुत सारा आपको देखने को मिलेगा प्लेसेज हैं, तो ये सब डाइवर्सिटीज़ के कारण हम लोग का और स्ट्रॉन्गर होता है इंडिया का नाइटहुड, ठीक है, ये बात सही है। और ये बोला है कि हम लोग का जो फेडरल डिजाइन है, जो फेडरल सिस्टम गवर्नमेंट है, वो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है कि to be a nation out of its many diverse parts, बहुत ज़्यादा पार्ट से इसको मतलब ये करना है और इस नेशनल इंटीग्रेशन को मेंटेन करना है। तो ये भी सही बात है, नेशनल इंटीग्रिटी यूनिटी को हम लोगों ने देखा था प्रियम्बल में ही मेंटेन करना, तो ये प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्यों नहीं होगा दोनों।
होगा और एक करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। क्यों डाइवर्सिटी आने से हम लोग का यहाँ पे स्ट्रॉन्ग और बनेंगे, तो यहाँ पे बी ऑप्शन है, दोनों करेक्ट है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग पढ़ सकते हैं। इंडिया के पास अट्ठाईस स्टेट, आठ यूनियन टेरिटरीज है, बहुत सारा जाति प्रथा, बहुत सारा चीज़ है, देख सकते हैं। ये आप लोग समझ सकते हैं, मैंने जनरल टर्म में बता दिया। रीजन क्या है, nature of Indian political system embodies the elements of continuity and change. ठीक है, और बोला है इंडिया का पॉलिटिकल सिस्टम जो है ना, यहाँ पे contains the elements of following political system. कौन कौन सा फॉलोइंग पॉलिटिकल सिस्टम बोला है, जैसे कि मॉडर्न स्टाइल का, ट्रेडिशनल स्टाइल और संत स्टाइल, सभी का यहाँ पे मतलब कि एक कंबाइन है क्या, तो सही बात है, तीनों का मॉडर्न, संत स्टाइल सभी हम लोग के पास पॉलिटिकल सिस्टम में है। और ये इसीलिए nature of India political system जो है ना, ये कंटिन्यूटी और चेंज में भी है। क्यों, तो देखिए जब जरूरत पड़ा संत का तो हम लोगों ने संत का पॉलिटिकल सिस्टम को अपनाने का प्रयास किया, ट्रेडिशनल का जब जरूरत पड़ता है तो करते हैं, मॉडर्न का जरूरत पड़ता है तो दोनों सही है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। इस चीज़ को आप लोग पढ़ सकते हैं। देखिए फ्रॉम द मौर्य पीरियड से अगर देखा जाए अभी तक मॉडर्न ईरा में, तो it specific elements still exist in tangible form और continuous and changing India political state. देखिए बहुत सारे इससे आया है और देख सकते हैं ट्रेडिशनल स्टाइल, मॉडर्न स्टाइल और संत स्टाइल सब है, देख सकते हैं। नेक्स्ट है assertion reason, women, Dalit, poor, minority, ये सब क्या मतलब कि आपको लास्ट कॉर्नर ऑफ सोसाइटी वाले हैं। ये लोग जो है biggest stakeholder of democracy in India है, क्या आपको बताना है। तो सही बात है, देश में गरीबी बहुत ज़्यादा है। Democracy in India emerge at the career for the desire of self respect. तो क्या डेमोक्रेसी के कारण हम लोग को सेल्फ रेस्पेक्ट आता है क्या, तो ये भी बताना है। तो देखिए सेल्फ रिस्पेक्ट अगर मान लीजिए आप चुन कर भेज रहे हैं सरकार को, तो इसी पे भी सोचना है कि क्या अगर मान के अच्छा सरकार चुन कर भेज रहे हैं कि गलत सरकार। तो देखिए यहाँ पे जो बोल रहा है ना कि ये बिगेस्ट स्टेक होल्डर हैं डेमोक्रेसी में वोट देने वाले, तो सही बात है, बहुत ज़्यादा है दलित, पुअर, माइनॉरिटी। डेमोक्रेसी है देखिए ना इंडिया में ये मतलब कि सेल्फ रिस्पेक्ट वैल्यू में निकल के आया था। और ये मान लीजिए सेल्फ रिस्पेक्ट है, अगर अच्छा सरकार चुन रहा है तो गरीबों का भी सेल्फ रिस्पेक्ट होना चाहिए ना, डेमोक्रेसी में सबको मिलना चाहिए बराबर का मौत का, क्योंकि सभी सरकार चुन रहे हैं। और ये सब रिजर्वेशन वगैरह हम लोग सब देखेंगे आगे, तो दोनों करेक्ट है। और जो सरसन रीजन दिया हुआ है सरसन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, देख सकते हैं। डेमोक्रेटिक जो है ना यहाँ पे इंडिविजुअल का राइट को प्रोटेक्ट करता है, फंडामेंटल राइट हम लोग देखा, सेल्फ रिस्पेक्ट को बढ़ाता है, डिग्निटी ऑफ वीमेन, ये हम लोगों ने ये आपको फेटर्निटी, डिग्निटी ये सब देखे थे आपको प्रियम्बल में भी, तो ये सब आप लोग देख सकते हैं। बोला है कि कौन सा ऐसा रीजन है जो कि इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को बल्कि बना देता है, बहुत ज़्यादा लेंथिएस्ट और डिटेल्ड बनाता है। ठीक है, तो हम लोग बहुत सारा कॉन्स्टिट्यूशन के एक्सपीरियंस लिए हैं, ठीक है, ये चीज़ है। और ये ऐसा क्या है कि बहुत बड़ा देश को यहाँ पे ये करता है, इससे बड़ा देश अगर एरिया में देखा जाए तो रसिया भी है, तो ये तो नहीं है। और यूनियन और स्टेट दोनों के लिए कॉन्स्टिट्यूशन इसलिए है क्या, नहीं तो ये भी नहीं है। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोविजन के लिए केवल बात है, नहीं तो लेजिस्लेटिव प्रोविजन, जुडिशरी प्रोविजन सब है ना। तो ये बहुत सारा जो है ना हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन बहुत सारे देश को अपने में मतलब कि अकॉर्डिंग टू सिचुएशन इनकॉर्पोरेट कर लिए हैं। तो देखिए इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन लेंथिएस्ट है तो बहुत सारे इसमें हो सकता है। No single reason for the bulkiest of the constitution. Nature of constitution तो है ही larger due to all the above reason.
ठीक है, सब रीजन है। देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, मेरे अकॉर्डिंग तो सबसे इंपॉर्टेंट अगर चुनने के लिए दे दिया जाए तो ये हो जाएगा, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोविजन तो है ही, लेजिस्लेटिव के अलावा ये तो है ही। और मान लीजिए कि कंट्री भी तो बड़ा है ना, अगर रशिया से नहीं देखे लेकिन फिर भी इंडिया भारत है सेकंड पॉपुलस और ये सेवन्थ नंबर एरिया में आता है कि आप बताइएगा। और चाइना को हम लोग पॉपुलेशन में सरपास भी कर देंगे कब तक, यूनाइटेड नेशनल पॉपुलेशन फंड का ये आपको आया था रिपोर्ट भी तो। और यूनियन स्टेट दोनों के लिए भी तो पावर दिएगा ना, सेंटर स्टेट रिलेशन हम लोग इतना देख ही रहे हैं, तो ये चीज़ आप लोग रिलेट करिएगा। कौन सा इसमें से ट्रू है, देखिए फेडरल गवर्नमेंट जो है ना ये आपको अमेरिका में है क्या, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फेडरल है और यूनिटी बोथ है। तो देखिए फेडरल तो है, यूनिटी लेवल पे आता है, ये बताना है। गवर्नमेंट ऑफ फ्रांसीसी फेडरल गवर्नमेंट, तो हम लोगों ने फेडरल कहाँ से लिया था, कनाडा से लिया था, तो वो ध्यान रखिएगा। और prime minister of Pakistan is appointed by the people, तो देखिए ये जब पूछा गया तो उस समय का बात है, तो हम लोग का जो सॉरी फेडरल गवर्नमेंट यूएसए में है, ट्रू पूछा जा रहा है ना, तो सही है। यूएसए में फेडरल रिपब्लिक है, पचास स्टेट है, इंडिया का अट्ठाईस स्टेट और आठ यूनियन स्टेट्स है। आर्टिकल वन में देख सकते हैं यूनियन ऑफ स्टेट बोला गया है, indestructible union of destructible states. Federal government है जिसमें कि पावर का डिवीजन होता है सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट में, और ये सब हम लोग देख लिए। अपने अपने जुरिस्डिक्शन में वो अपना इंडिपेंडेंटली काम करते हैं। कुछ एक्सपर्ट जो है ना यहाँ पे टाइम ऑफ इमरजेंसी में यूनिटी जो नेचर है उसको क्या बोलते हैं, देखिए स्ट्रॉन्ग सेंटर बोल देते हैं, जबकि फेडरल नेचर तो है इंडिया का, कुछ फीचर है भले ही, लेकिन यूनिट हम लोग का फेडरल सिस्टम है, not a federal feature of Indian polity. देखिए तो क्या एग्रीमेंट है ये अमंग द फेडरेटिंग यूनिट्स, तो नहीं। इंडिया जो है यूनियन ऑफ स्टेट है कि फेडरेशन ऑफ स्टेट, ये बताइए। तो फेडरेटिंग यूनिट्स हम लोग का नहीं है, यूनियन ऑफ स्टेट्स है, indestructible union of destructible states, तो हम लोग कोई एग्रीमेंट नहीं किए हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। इंडिपेंडेंट जुडिशरी तो है, ये इसका फीचर है फेडरल का, और पावर जो है सेंट्रल स्टेट के बीच में ये भी सही है। और ये फेडरेटिंग जो यूनिट है ना उनके पास अनइक्वल रिप्रेजेंटेशन राज्यसभा में दिया गया है, जो जो बड़ा स्टेट है ना उसको ज़्यादा, जो छोटा है उसको कम, पॉपुलेशन के बेसिस पे दिया गया है। तो ये भी फेडरलिज्म का फीचर है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं थोड़ा सा यूनिटी फीचर वगैरह। तो ये सब हम लोग डिस्कस हो गया बार बार, इसको आप लोग पढ़ लेंगे। एसर्शन और रीजन बोला जाए, देखिए इंडिया का जो फेडरलिज्म है उसको क्वासी फेडरल बोलते हैं, सही बात है, क्योंकि यूनियन यूनियन के तरफ थोड़ा सा झुका हुआ है। India has independent judiciary with power of judicial review, independent बोला है ना, तो अगर मान लीजिए इंडिपेंडेंट है किसी के पक्ष में नहीं है तो ये तो फेडरल का पूरा फीचर हो जाएगा ना, तो ये क्वासी फेडरल में आएगा क्या? तो देखिए यहाँ पे अगर देखिएगा तो दोनों सही है लेकिन करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। इंडिया के पास इंडिपेंडेंट जुडिशरी तो है, जुडिशरी रिव्यू है, लेकिन इसके कारण क्वासी जुडिशियल फेडरल नहीं है। क्वासी जुडिशियल फेडरल है, जैसे कि मान लीजिए कि इंटरडिपेंडेंट, ठीक है, आपको इंटीग्रेटेड जुडिशरी हो जाएगा, इंडिपेंडेंट नहीं, इंटीग्रेटेड जुडिशरी। तो इंटीग्रेटेड में क्या है ना कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं। लेकिन इंडिपेंडेंट का मतलब है कि ना ही स्टेट का कोई ये थोपा जाएगा मर्जी, ना ही ये आपको यूनियन का, तो ये चीज़ है। केसी वेयर के द्वारा देखिए क्वासी फेडरल बोला गया है इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन को, तो ये देख सकते हैं क्यों, वही यूनिटी वाला फीचर्स है। देखिए इमरजेंसी के दौरान यूनिटी फीचर काम करने लगता है। इंडिपेंडेंट जुडिशरी है ना, ये जुडिशरी रिव्यू का ये फीचर है, फेडरल का। लेकिन यहाँ पे देखिएगा डॉक्ट्रिन जुडिशियल रिव्यू यहाँ पे आता है, आर्टिकल नंबर तेरह में देखने को मिलता है, बत्तीस में, एक सौ छत्तीस में, एक सौ सैंतीस में, दो सौ छब्बीस में, दो सौ सत्ताईस में। ये दो सौ छब्बीस रिट्स है हाई कोर्ट का, बत्तीस है रिट्स है सुप्रीम कोर्ट का। इस तरह से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम लोग आ जाते हैं, एसर्शन और रीजन दिया गया है और आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट है, ठीक है। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन क्वासी फेडरल हम लोगों ने देखा है, सही है, और ये नाइदर फेडरल नॉर यूनिटी, इसलिए क्वासी बोला जा रहा है ना, दोनों के बीच में है, तो दोनों सही है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। आप लोग देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें दिया गया है। ग्रेनविल ऑस्टिन का ये नाम लिखिएगा, इंडिया का जो ये फेडरलिज्म है ना उसको कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म नाम दिए हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटेटिव फेडरलिज्म। जैसे देखिए फेडरलिज्म में क्या है, सेंटर अलग है, स्टेट अपना अपना पावर लेकर काम कर रहे हैं, लेकिन कॉम्पिटेटिव है तो मान लीजिए कि कोई अच्छा काम कर रहा है तो उसको देखकर ये भी अच्छा काम करे, तो ये किस ग्रेनविल ऑस्टिन के द्वारा बोला गया है। सॉरी कोऑपरेटिव, कॉम्पिटेटिव एक अलग होता है, वो मैंने जो बता दिया। कोऑपरेटिव मतलब दोनों साथ साथ मिलकर काम करें। मान लीजिए यूनियन गवर्नमेंट कुछ लॉ को इंप्लीमेंट करना चाहती है स्टेट में, तो उस स्टेट भी उसको कोऑर्डिनेट करे, उसको हेल्प करे। K C Wheare describe its quasi federal, Granville Austin cooperative federal बताए थे। डी डी बसु देखिए ये neither purely federal non unity बोले हैं, कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ है। और नेचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, तो हम लोग देखा फेडरल है, फेडरल लेकिन यूनिटी इन स्पिरिट। देखिए नेचर में फेडरल है, हम लोग सेंट्रल और स्टेट को पावर दे रहे हैं, लेकिन अगर स्पिरिट का बात देखा जाए तो उसमें हम लोग यूनिटरी पावर दे रहे हैं कुछ कुछ सेंटर को, तो इसको याद रखना, ये यूनिक फैक्ट है। देखिए इंडिया का जो फेडरलिज्म है उसको कोऑपरेटिव फेडरलिज्म कौन बोले हैं, अभी हम लोग देखा है ग्रेनविल ऑस्टिन के द्वारा। केसी वेयर क्या बोलना है, केसी वेयर क्वासी फेडरल, और ग्रेनविल ऑस्टिन क्या बोलना है, तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। एक कॉम्पिटेटिव होता है, आइवर जेनिंग्स का भी हम लोग देखेंगे आगे, और ये बोले थे नहीं नाइदर, ये आपको मतलब कि फुली यहाँ पे देखिए नाइदर प्योरली फेडरल है ना ही यूनिटरी है, दोनों का कॉम्बिनेशन है। डी डी बसु जो पॉलिटी का बुक निकालते हैं। इंडिया एक क्वासी फेडरल स्टेट है, ये कौन बोला था, क्वासी फेडरल, अभी हम लोग देखा cooperative federal, quasi federal, K C Wheare, quasi federal state K C Wheare के द्वारा बोला गया था। देखिए इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना गुड बैलेंस बनाता है रिजिडिटी और फ्लेक्सिबिलिटी के बीच में। ये कौन बोला था, ये बोला गया था केसी वेयर के बीच में, यही जो क्वासी फेडरल बोल रहे हैं। और आपको कौन बोलना है, आपको कोऑपरेटिव फेडरलिज्म ग्रेनविल ऑस्टिन। तो ये देख सकते हैं केसी क्वासी फेडरल बोले थे और बोले थे कि गुड बैलेंस है रिजिडिटी और फ्लेक्सिबिलिटी का। क्यों, तो बहुत सारा ऐसा चीज़ एग्जिस्ट कर रहा है जो कि अमेंडमेंट प्रोसेस वगैरह देख सकते हैं आप लोग, तो जरूरत पड़ा तो हम लोग चेंज भी कर ले रहे हैं। और कुछ ऐसा प्रोविजन है जो कि ओनली बाय सिंपल मेजोरिटी से हो जाता है और कुछ है जो स्पेशल मेजोरिटी से, इसलिए दोनों के बीच में रिजिडिटी और फ्लेक्सिबिलिटी के बीच में हम लोग लाई करते हैं, बैलेंस है। द मध्यम मार्ग के मार्ग बुद्ध से रिलेट कर सकते हैं। Which of the following has stated that the constitution has not been set a टाइट मोल्ड ऑफ फेडरलिज्म, तो बोला है कौन ऐसा बोला है कि टाइट मोल्ड नहीं सेट किए हैं हम लोग। तो अभी हम लोग देखें दोनों के बीच का कौन बोला है, के सी बी आर, लेकिन यहाँ पे कौन है, तो देखिए जो बी आर अंबेडकर है ना वो बोले कि टाइट मोल्ड हम लोग का कॉन्स्टिट्यूशन अडेप्ट नहीं किया है फेडरलिज्म का, वो दोनों के बीच का है। Rejected the principle of administration as a myth and proverbs, ये बोला है कौन है जो कि इस चीज़ को रिजेक्ट किए हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन में जो प्रिंसिपल है ना वो हम लोग मिथ और प्रोवर्ब के ले लेंगे, कहावत वगैरह पे। लेकिन ये हर्बर्ट साइमन के द्वारा बोला गया था। क्या साइमन कमीशन वाले हैं क्या बताइएगा? हर्बर्ट ए साइमन जो है ना rejected the principle of administration as a myth and proverb. देखिए ड्वाइट वाल्डो, फ्रैंक मरीनी और ये जो एफ जी ये सब एक्सेप्ट किए थे, तो ये थोड़ा सा यूनिक फैक्ट है, याद कर लीजिएगा, नोट्स वगैरह में नहीं मिलता है, नोट डाउन कर लीजिएगा। मोस्ट अप्रोप्रिएट रिलेशनशिप लॉ और लिबर्टी, देखिए ये बहुत ही अच्छा सवाल है। नियम बनाए हैं और आज़ादी दिए हैं, क्या ज़्यादा लॉ बनाएंगे तो ज़्यादा हम लोग को लिबर्टी मिलेगा, या लॉ नहीं होगा तो सबसे ज़्यादा लिबर्टी मिलेगा, ये बताइएगा। तो देखिए लॉ बना के रिस्ट्रिक्शन भी देते हैं, लेकिन लॉ बना के हम लोग लिबर्टी भी देते हैं, दोनों चीज़ को ध्यान रखिएगा। देखिए आपको ऐसा लॉ बना दिया गया कि आपको यहाँ नहीं जाना है, तामेमी स्टेट मान लीजिए जो हम लोग डिस्कस किए शेड्यूल सिक्स शेड्यूल वाला, तो वहाँ पे इनर लाइन परमिट चाहिए, तो ये आपको यहाँ पे लिबर्टी को हैम्पर कर रहा है। लेकिन अब मान लीजिए आप कहीं जा रहे हैं, वहाँ के लोग भगा दे रहे हैं, तो इस चीज़ को भी तो यहाँ पे लॉ ही अथी करता है ना, फंडामेंटल राइट की आपको फ्रीडम है कहीं पे घूमने का जाने का, कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के साथ। तो लॉ जो है यहाँ पे आपको आज़ादी भी दे रहा है कि आप जाकर जम्मू कश्मीर में देखिए अमेंडमेंट आ गया 370 हटा दिया गया, तो ये कौन दे रहा है, लॉ ही दे रहा है। तो क्या ज़्यादा लॉ आएगा तो ज़्यादा लिबर्टी मिलेगा कि कम मिलेगा, तो यही चीज़ है। देखिए अगर कोई लॉ नहीं होगा ना तो कोई लिबर्टी नहीं होगा, तो ये बात सही है। और मान लीजिए लॉ ही नहीं है तो क्या आपको कोई आज़ादी नहीं मिलेगा? तो देखिए आगे देखते हैं और देखिए तो बी ही सही है। अगर मान लीजिए कोई लॉ नहीं होगा ना तो लिबर्टी नहीं होगा, मान लीजिए वो अपने अकॉर्डिंग काम करने लगेंगे ना, वहाँ के लोग नहीं आने देंगे तो आप कैसे मना करेंगे। तो देखिए अगर मोर लॉ हो गया तो लेस लिबर्टी, ऐसा नहीं बोला जा सकता है, ये हो सकता है कम ज़्यादा हो जाए, उल्टा पुल्टा हो जाए। तो ये आप लोग थोड़ा सा इस वीडियो को पॉज करके इस पर सोचिएगा, थिंकिंग करिएगा, तभी ये चीज़ें होगा। प्रैक्टिस माइंड को प्रैक्टिस करिए। देखिए बोला है कि लिबर्टी है, लॉ है to made by the people, ऐसा थोड़ा है ना कि केवल लॉ के द्वारा बनाया जाए, सरकारी बना सकते हैं। If law are change too often liberty is danger, law को अगर चेंज करते हैं डेंजर हो जाएगा, ऐसा थोड़ी ना है कि हो सकता है कभी डेंजर भी हो जाए, लेकिन ये सही भी हो सकता है, बहुत अच्छा भी हो सकता है, तो देख सकते हैं। डिपेंड करता है कि किस तरह का मतलब कि वो उसका इंटरप्रिटेशन हो रहा है, किस सिचुएशन में बनाया जा रहा है। तो देखिए the liberty only comes as a result of establish law, जब लॉ बनाएंगे तभी लिबर्टी आएगा। Where there are no laws to protect और provide freedom and liberty, violation of stake, तो वायलेशन होने लगेगा अगर लॉ नहीं है तो। ठीक है, आप लोगों को फंडामेंटल राइट दिया गया है तो तभी तो आप कहीं पे मान लीजिए कोई मना करेगा तो सुप्रीम कोर्ट में जाके आप वहाँ पे जा सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो ज़्यादा कोई लॉ नहीं होगा तो कोई भी लिबर्टी नहीं होगा। ये स्टेटमेंट बहुत ही मतलब कि कंसेप्चुअल है, ये यूपीएससी में आता है तो देख लीजिए किस तरह का आता है, अदर स्टेट पीसीएस में तो लो लेवल का आता है। हूँ एमंग द, तो पॉलिटी बहुत कंसेप्चुअल है, अगर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो लक्ष्मीकांत ये सब पढ़िएगा तो कंसेप्चुअल क्लैरिटी मिलेगा। बोला है कि कौन सा है कंसेप्ट ऑफ डेवलपमेंट एडमिनिस्ट्रेशन का डेवलपमेंट होने का कंसेप्ट दिए थे। देखिए चार, चार ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, तो ये भी फैक्चुअल है। तो देखिए जो डब्ल्यू रिक्स है ना, डब्ल्यू रिक्स इन्होंने दिया है डेवलपमेंट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन का कंसेप्ट, पढ़ सकते हैं। ये concept of development of administration दिए, उन्होंने डिफाइन किया Organise effort to be use by the large scale organisation, और जो गवर्नमेंट है वो लोग भी इसको यूज करेंगे, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट क्या बोला जा रहा है, which one of the following thinker favours similarity in public administration और प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन, दोनों में सिमिलरिटी को फेवर कर रहे थे, कौन थे? अभी हम लोगों ने रिप्स का नाम देखा, लेकिन ये बोल रहे हैं कि मान लीजिए कि जैसे प्राइवेट लोग कुछ शासन व्यवस्था चला रहे हैं, कुछ लोग गवर्नमेंट का चल रहा है, ठीक है। जैसे प्राइवेट ऑफिस है ना, तो वहाँ पे कौन शासन करते हैं, प्राइवेट जो मालिक है वो, और पब्लिक वाला जो ऑफिस है जैसे कि आप देख सकते हैं कोई भी, तो वहाँ पे सरकार का रहता है। तो ये चीज़ के बीच में सिमिलरिटी लाने के लिए हेनरी फेयोल के द्वारा बोला गया था। हेनरी फेयोल को father of modern management theory बोला जाता है। चौदह प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट दिया था इन्होंने, ठीक है। सिमिलरिटी पब्लिक और एडमिनिस्ट्रेशन दोनों में आए, उसके लिए लाया गया था। तो आप लोग देखते हैं ना, जो लोग हैं सरकारी नौकरी लेना चाहते हैं लेकिन सरकारी स्कूल में पढ़ाना नहीं चाहते अपने बच्चे को, ये वाला क्यों है? तो गवर्नमेंट का कुछ चीज़ें हैं जहाँ पर लैक करता है और उतना ज़्यादा मतलब कि बहुत सारा चीज़ है, ये तो अलग का टॉपिक हो जाएगा, तो हम लोग डिस्कस करेंगे। If our civilisation fails, अगर हमारा सभ्यता है जो अगर फेल कर जाती है, it will mainly because of ये ब्रेक डाउन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, तो ये शासन व्यवस्था का ही ये दोष बताया जा रहा है। तो ये कौन बोले थे, ठीक है। अगर हमारा सिविलाइजेशन खत्म हो रहा है, जैसे हड़प्पा सभ्यता खत्म हुआ, तो शासन व्यवस्था का दोष होना चाहिए इसके खत्म होने में, कौन बोल रहा है? तो ये देखिएगा, तो ये डोनमहन के द्वारा बोला गया है, फैक्चुअल चीज़ें हैं। देखिए आपको बताना है सभ्यता और कल्चर दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ये सब हिस्ट्री का पोर्शन हो जाएगा, यहाँ पर हम लोग डिस्कस ज़्यादा नहीं करेंगे, बट आप लोग के लिए माइंड के एक्सरसाइज के लिए हम लोग बता दे रहे हैं ये चीज़। डॉन हैम के द्वारा बोला गया था कि सिविलाइजेशन फेल्स होता है, तो ये एडमिनिस्ट्रेशन का इसमें रीजन है। Not true in relation to democratic determination, देखिए सही नहीं है डेमोक्रेटिक डिटर्मिनेशन में। तो यहाँ पे देखिएगा ना, supreme power is vested in a person likewise a king. और मान लीजिए कोई राजा है या कोई भी वहाँ का, जैसे हिटलर था, नेपोलियन बोनापार्ट था, उसी पे सारा पावर दे दीजिएगा ना, तो वो डेमोक्रेटिक डिटर्मिनेशन का पावर नहीं है। डेमोक्रेटिक का मतलब क्या होता है, चुन कराइए, तो ऐसा थोड़ी ना सारा पावर एक को दे दीजिएगा। जैसे पीएम ही बनते हैं तो कैसे बनते हैं, बहुत सारा आप सरकार मतलब कि ये देते हैं ना, वोट वगैरह देते हैं, बहुत सारा ये बनता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर बनता है, तो बहुत लोग बनते हैं, अकेले डिसीजन थोड़ा ना लेते हैं, तो ये सारा चीज़ रहता है, तो ये उसका है। पीपल सुप्रीम है तो डेमोक्रेटिक का ये मतलब कि डिटर्मिनेशन का एक फीचर है। Supreme power vested in elected head, तो इलेक्शन से भी आ रहा है, ये थोड़ा सा डेमोक्रेटिक का बात है, ठीक है। ये मेनली अगर इलेक्शन का बात आ जाता है ना तो रिपब्लिक का हो जाता है, लेकिन ये वाला जो चीज़ है आप एलिमिनेट कर सकते हैं इजीली। देखिए रूल ऑफ लॉ के बारे में बात किया जा रहा है, मेन फीचर क्या है, देखिए हमारे यहाँ रूल ऑफ लॉ आया है, उसका कौन कौन सा मेन फीचर है। तो देखिए जो पावर को लिमिटेड लिमिट करना है, मान लीजिए हम लोग सरकार बना दिए और उसको अनलिमिटेड पावर दे दिए, तो अपने हिसाब से जो चाहेगा मन मर्जी आप सारा देश में अपना मन मनमाना चाहेगा जो कराएगा, ठीक है, बोल देगा कि आज से यूसीसी लागू तो लागू, कोई उस पर विचार वगैरह नहीं होगा, तो ये लिमिट लाए गए हम लोग, ठीक है। तो ये तो सही है, रूल ऑफ लॉ में यही चीज़ लाया गया। इक्वालिटी होना चाहिए, बात सही है, नहीं तो मान लीजिए किसी को वो बोल देगा कि हमारा जाति वाला जो है वोट दिए हैं तो सभी वहीं देश में रहेंगे और सब भाग जाएँ, या उन्हीं को हम सब सारा स्कीम का बेनिफिट देंगे। तो ये रूल ऑफ लॉ में इक्वालिटी भी दिया गया ताकि सभी को बराबर का मौका मिले, ठीक है। पीपल का रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट में है क्या, ये चीज़ बताना है। देखिए पीपल का रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट में थोड़ी ना है, गवर्नमेंट का रिस्पॉन्सिबिलिटी है पीपल के द्वारा। क्यों? क्योंकि पीपल ही चुन के भेजे ना, तो वहीं हम लोग देखा था काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होती है, ठीक है। और देखिए ये कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होते हैं एक साथ, अगर गिर गए तो सब चेंज हो जाएंगे, पूरा सरकार गिर जाएगी। लिबर्टी एंड सिविल राइट तो सही है, हम लोग थोड़ा सा आज़ादी वगैरह देंगे ना, civil right, political right, fundamental right, तो एक दो चार जो है करेक्ट है और वो गलत है, यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं। Rule of law A B Dickie के द्वारा दिया गया था, ब्रिटिश जूरिस्ट है, और यहाँ पे तीन लिमिट ये एलिमेंट लाया गया था। रूल ऑफ लॉ कैसे नियम चलेगा, उसका क्या नियम होगा लॉ का, तो ये पावर को लिमिट करने के बाद की इक्वलिटी लाने के लिए और लिबर्टी एंड सिविल राइट का बात किए थे, ठीक है। बोल रहा है कि कौन सा इसमें से चीफ पर्पस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का हमारे देश में मतलब कि संविधान होगा, इसका क्या मेन चीज़ था, क्या ऑब्जेक्टिव जो है लॉ का इसके लिए लाया गया था, या जो पॉलिटिकल ऑफिस है उसके लिए इनेबल करने के लिए लाया गया था, या मान लीजिए कि जो गवर्नमेंट है उसके पावर को लिमिट करेगी। तो देखिए हमारे यहाँ कौन सबसे सुप्रीम है, गवर्नमेंट नहीं है, पार्लियामेंट नहीं है, सुप्रीम कौन है, तो ये कॉन्स्टिट्यूशन है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिमिटेशन दिया गया कि आपको कि किस चीज़ पे काम करना है, किस पे नहीं करना है, फंडामेंटल राइट दिए हैं, हनन नहीं करना है, तो ये सही है। संविधान बनाने का मकसद ही था कि हम लोग एक ऐसा ये गवर्नमेंट लाए जिस पे कि लिमिटेशन रखें। ये बार बार यूपीएससी में आ चुका है, ये दो हज़ार तेईस है, दो हज़ार उन्नीस में हम लोग देख लिया, देख सकते हैं। लिमिटेड गवर्नमेंट का कॉन्सेप्ट वहीं आता है, एनसीईआरटी पढ़िएगा ना तो वहाँ से हो जाएगा। देखिए हम लोग आपको एनसीईआरटी का भी बहुत सारा चीज़ पढ़कर इनपुट दे रहे हैं, लक्ष्मीकांत का भी दे रहे हैं, कुछ अपने नोट्स का भी इनपुट दे रहे हैं, यहाँ पे पॉलिटी जो ये घटना चक्र है उसका दे ही रहे हैं, कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे हम लोग अलग से चला रहे हैं आपको, ये पिक्टोरियल उसको भी देख सकते हैं आप लोग, चैनल पर लिंक मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का यहाँ पे कौन सा बात बोला जा रहा है, तो देखिए जो बोल रहा है ना place effective restriction on individual liberty in interest of the state autonomy. देखिए इंडिविजुअल के लिबर्टी पे आप रिस्ट्रिक्शन लगा रहे हैं, ये तो गलत हो जाएगा ना, ये रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगाइए, लेकिन आज़ादी देखिए ये आपको फंडामेंटल राइट वगैरह दिया गया, तो ये लिबर्टी ऑफ थॉट छः देखे थे ना हम लोग, ये फेथ बिलीफ सब देखे थे वो लोग, तो ये चीज़ आपको दिया जाता है लिबर्टी, ना कि रिस्ट्रिक्शन लगाएंगे, ये तो गलत है। रिस्ट्रिक्शन किस पे लगाया गया, लिमिटेड जो गवर्नमेंट हम लोगों ने देखा वो पावर को लिमिट करती है, रूल ऑफ लॉ, तो संविधान बनाने का ही मकसद है। तो इफेक्टिव रिस्ट्रिक्शन लगाया जाता है अथॉरिटी के मतलब कि अगेंस्ट में, ठीक है, ये इंडिविजुअल के लिबर्टी के लिए तो सरकार पे लगाया जाता है। मान लीजिए लिबर्टी को हनन कर रहा है सरकार और ऐसा कानून बना दी कि आप यहाँ नहीं जाइएगा, और वो हम लोग का फंडामेंटल राइट है, बेसिक स्ट्रक्चर है, तो वो वहाँ पे ये नल एंड वाइड जुडिशरी करेगी। तो ये चीज़ है, आप लोग इसको पढ़ लीजिएगा। देखिए ये संवैधानिक सरकार जो है बाय डिफिनेशन क्या होता है, तो एक ऐसा लिमिटेड गवर्नमेंट है, देखिए दो हज़ार बीस में पूछा गया है, दो हज़ार तेईस में भी पूछा गया था, तो कितना बार आ रहा है, तो देखिए ये आप लोग पढ़ सकते हैं, बहुत बेसिक चीज़ है। कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब क्या होता है, एक ऐसा गवर्नमेंट जिसका कि पावर लिमिट किया जाए, रूल ऑफ लॉ हम लोग ने देख लिया था, ठीक है।
यहाँ पे पॉलिटी में पूछा जा रहा है would you accept as the most appropriate definition of liberty, आज़ादी का मेन मतलब क्या होता है। देखिए यूपीएससी का जो ऑप्शन होता है ना मोस्ट अप्रोप्रिएट चुना जाता है, बहुत ही कंफ्यूजिंग देता है। तो लिबर्टी का मतलब है ना आप आज़ादी, आज़ाद होकर घूमिए, लेकिन रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन है, ऐसा नहीं कि किसी दूसरे की आज़ादी को आप मान लीजिए जा रहे हैं रात में दो बजे और आप कोई सोया है आप उसको लात रख कर चले गए या किसी के घर में जाकर सीधे घुस गए, ऐसा भी आज़ादी नहीं है। तो देखिए यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है, अपने आप को डेवलप करिए फुल्ली रूप से, ठीक है। और ये सब पढ़ सकते हैं, ये सब वैसा नहीं है, लेकिन ये दो ऑप्शन जो है ना दोनों मैच करता हुआ है। लेकिन देखिएगा what ever one life, आप जो मर्-, जो मर्जी वो करिएगा, वही तो बोला नहीं, आप डेवलप करिए वन सेल्फ फुली, लेकिन किसी और को हैम्पर नहीं करना है। ये चीज़ को आप लोग पढ़ लीजिएगा, मैंने जनरल टर्म में बता दिया। बोला है कि कौन सा इसमें इक्वालिटी सोसाइटी में ला, लाया जाएगा, किसके ऑप्शन मतलब किस चीज़ को हटाने से। देखिए रिस्ट्रेंट के हटाने से होगा क्या, तो देखिए प्रिविलेज के हटाने से होगा। देखिए रोक तो चाहिए ही, मान लीजिए जो कुछ बड़े मान लीजिए कि लोग हैं, कोई भी बहुत धनी है और उस पर रोक नहीं लगाएंगे तो वो अपने मनमाना काम करेंगे, और उनको प्रिविलेज जो मिला हुआ है ना, मान लीजिए कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा कुछ स्पेशल चीज़ें मिली हुई है तो उसको ख़त्म करना है तभी क्वालिटी आएगी, ठीक है, जो कि गरीबों या किसी और को नहीं मिला है। ये आप लोग पढ़ लीजिएगा। हम लोग यहाँ कौन कौन चीज़ पे डिस्क्रिप्शन नहीं करना है, तो R R C S P trick होता है, race, religion, caste, sex, place of birth, तो देख लीजिएगा, ये सब हम लोग पढ़ेंगे फंडामेंटल राइट्स में। पॉलिटिकल फीचर जो है ना यहाँ पे इंडिया और यूएसए के बीच में बोला जा रहा है कि कौन सा यहाँ पे कॉमन है, कॉमन बोला जा रहा है इंडिया और यूएसए के बीच में। तो देखिए तो इंडिया और यूएसए के बीच में देखिए रेसिड्यू पावर सेंटर में है तो ये दोनों के बीच में कॉमन नहीं है। रेसिड्यू पावर स्टेट में ये इंडिया में तो है ही नहीं, ये आपको ये जो है इंडिया में है लेकिन यूएसए में नहीं होगा, और ये जो है आपको इंडिया में नहीं है तो यूएसए में होगा। देखिए यहाँ पे देखिए president has the power to pocket veto का बात किया जा रहा है, ठीक है। तो पॉकेट वीटो जो है ना ये है कि मान लीजिए कोई बिल आया, उसको बहुत दिन तक रख, मतलब कि अपने पॉकेट में इंडेफिनिट टाइम के लिए उसे ही अपने पास पड़े रहने दीजिए, पॉकेट में डाल के भूल जाइए। इस तरह से हम लोग ट्रिक भी याद करते हैं। जब हम लोग प्रेसिडेंट वाला टॉपिक करेंगे ना तो वहाँ पे होगा। तो ये पॉकेट वीटो जो है ना यूएसए और इंडिया दोनों में है। अपर हाउस के पास कुछ नॉमिनेटेड मेंबर आएंगे, ये दोनों के पास नहीं है। तो देखिए तीन और चार एक साथ हैं क्या, तो हाँ ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाएगा। एक और दो को अगर एलिमिनेट भी कर लिए तो देख सकते हैं यूपीपीएससी में मतलब कि सवाल डिफिनेट कल्ट भी पूछा जा रहा है, ये आप लोग पढ़ सकते हैं। पॉकेट वीटो दोनों के पास है, अदरवाइज किसी के पास नहीं है। अमेरिका के प्रेसिडेंट के पास है रिटर्न बिल को दस दिन के अंदर में अगर रिफ्यूज कर जाता है असेंट को तो there is no such like time limit in Indian constitution president of India के पास। देखिए which is common in India and USA, pocket veto है लेकिन यूएसए के पास दस दिन का टाइम है, इंडिया के पास कोई टाइम नहीं है, तो ये ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्या बोला है, all the member are directly elected to the upper house of the USA while the upper house of the India parliament बारह मेंबर नॉमिनेट किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे जो बोला था ना कि अपर हाउस के पास सम नॉमिनेटेड मेंबर है तो इंडिया के पास है, लेकिन वहाँ पे देखिए इंडिया के पास सॉरी यूएसए के पास सभी मेंबर डायरेक्टली इलेक्ट होते हैं, वहाँ नॉमिनेशन का कोई मतलब नहीं है। तो ये देख लीजिएगा, थोड़ा सा difference between constitution of other countries देख, देख लीजिएगा आप लोग अपने तरफ से। सेकेंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स, ईआरसी का जो रिफॉर्म्स आता है ना, ये आप लोग इथिक्स वगैरह यूपीएससी में पढ़ते हैं। तो देखिए इसका गुड गवर्नेंस के लिए आया था, ये किस चीज़ को आइडेंटिफाई किया था, तो सिटीजन सेंट्रिक जो एडमिनिस्ट्रेशन है, आप लोग देखते हैं DBT direct benefit transfer, citizenship charter act, ये सब जो सिटीजन है इंडिया के जो पीपुल हैं, आप लोग डेमोक्रेटिक की बात कर रहे हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेशन का फायदा मिले, इस चीज़ के लिए लाया गया था, ठीक है। सेकेंड ईआरसी इस चीज़ को बोलता है। आगे देखिए रिपोर्ट, ये सब आप लोग पढ़ सकते हैं, हार्ट ऑफ गवर्नेंस बोला जाता है इसको। Which of the following institute are considered necessary to promote unity among the diversity, और बहुत एक अनेकता सॉरी विविधता में एकता बोला जाता है, यूनिवर्सिटी यूनिटी अमंग डाइवर्सिटी, इस चीज़ को बोला जा रहा है कि इसमें से कौन सा यहाँ पे देखिए कौन सा इंस्टीट्यूट है जो कि इस चीज़ को फेडरलिज्म में इस चीज़ को लाता है। तो देखिए inter state council, national development council, ये एनडीसी जो है ना आपको नीति आयोग में है क्या, आप लोग को बताना है। तो नीति आयोग में सब स्टेट वगैरह आते हैं क्या, आप लोग बताइएगा। तो इंटर स्टेट काउंसिल तो है ही, बहुत सारा स्टेट का काउंसिल बनाया जाता है। फाइनेंस कमीशन देखिए बहुत सारे स्टेट का यहाँ पे चीज़ किया जाता है, रीजनल काउंसिल भी बनता है। तो ये सब यूनिटी एवं डाइवर्सिटी है, सही है। Unity judicial system, all India services, तो यहाँ पे ऑल ऑफ the above हो जाएगा। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, ये बहुत ही कॉन्सेप्चुअल और बेसिक सवाल है, आप लोग इसको पढ़ लेंगे। कौन कौन सा आर्टिकल दिया है तीन सौ बारह में ऑल इंडिया सर्विस। यहाँ पे बोला है in which of the following decade the parliamentary system in India shifted from centralism to federalism. देखिए हम लोग पहले मतलब बोला जा रहा है कि कौन सा डिकेड में, किस शताब्दी में यहाँ पे इंडिया में मतलब सेंट्रलिज्म से हम लोग फेडरलिज्म की तरफ ज़्यादा बढ़े, ठीक है। तो ये उन्नीस सौ सत्तर के दशक में देख सकते हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम जो है ना सेंट्रलिज्म से फेडरलिज्म की तरफ ज़्यादा बढ़े हैं, मतलब सेंटर को ज़्यादा पावर पहले होता था, अब स्टेट को भी ज़्यादा देने लगे हैं। तो देख सकते हैं बहुत सारे स्टेट में, जैसे कि जब कांग्रेस की पार्टी थी ना, आपको उन्नीस सौ इकहत्तर अस्सी तक देख सकते हैं, जब तक इंदिरा गांधी वगैरह चल रहा है, तो वो मतलब कि हम लोग सेंट्रलिज्म ज़्यादा था, ज़्यादा डिसीजन वहीं से होता था। क्यों? क्योंकि हर स्टेट में भी वहीं कांग्रेस का ही शासन हुआ करता था। लेकिन बाद में जब चेंज हुआ ना, तो वहाँ पे हम लोग का थोड़ा थोड़ा सा चेंज हुआ। तो यहाँ पे हम लोग नेशनल सिम्बॉल देखते हैं। नेक्स्ट टॉपिक्स क्या है, नेशनल सिंबल के बारे में बोला, जैसे झंडा हम लोग एक्सेप्ट किए हैं, कब एक्सेप्ट किए हैं, कितना लेंथ ब्रेथ होता है, ये सब। देखिए ये अनुपात दिया, लेकिन एक स्टैंडर्ड डिफिनेशन है, ये यूपीएस में आया हुआ क्वेश्चन हम लोग देख लेंगे क्या क्या कलर है। देखिए कौन सा नेशनल एनिमल है, कौन सा है। देखिए पिंगली वेंकैया का ये आपको पूछा गया है, कौन बनाया था झंडा का डिजाइन वगैरह। सत्यमेव जयते, सारनाथ, ये मुंडकोपनिषद, वंदे मातरम, राष्ट्रगान, जनगण मन, नेशनल कैलेंडर, ये सब पे टॉपिक्स पे क्वेश्चन है, जल्दी से बना लेते हैं। नेशनल फ्लावर कौन है, ये सब हम लोग क्वेश्चन के थ्रू आपको डिस्कस करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या पूछा जा रहा है, गांधी जयंती दो अक्टूबर को हम लोग मनाते हैं। जनगण मन अडॉप्ट किया गया था नेशनल एंथम के रूप में, राष्ट्रगान के रूप में, ठीक है, राष्ट्रगीत नहीं राष्ट्रगान, गान है।
सॉन्ग हो जाएगा तो आपको वंदे मातरम हो जाएगा, एंथम है तो ये आपको जनगण मन है। तो 1950 में एक्सेप्ट किए थे, किस दिन किए थे? 24 जनवरी। इसी दिन राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रपति बनाने का बात किया गया था। और ये बारहवां सेशन हुआ था क्या इन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का आप लोग बताएंगे, ये सब हम लोग डिस्कस किए थे। बावन सेकंड में गाना रहता है इसको जनगण मन को। Hindi version of national anthem Jana Gana Mana was adopted by the constituent assembly. तो देखिए ये जो है ना, हम लोग हिंदी इसका वर्जन लिए हैं, ये बंगाली में था कि कमेंट बताइएगा, लिखे कौन थे जनगण मन को ये बताना है। तो हम लोग का चौबीस नवंबर उन्नीस सौ पचास को, छब्बीस नहीं चौबीस नवंबर इसलिए पूछा जा रहा है। देखिए रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था और जो वंदे मातरम है क्या बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया, कमेंट बताइएगा। देखिए हिंदी वर्जन को एक्सेप्ट किया हम लोगों ने चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को और सत्रह दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को पहली बार ये गाया गया था नेशनल कांग्रेस के सेशन में कलकत्ता वाले में। और आपको बताना है जनगण मन तो हो गया और वंदे मातरम पहली बार कब गाया गया, क्या अठारह सौ छियानवे में गाया गया था और वो कौन सा सेशन था। ठीक है, यहाँ पर देखिए ये कंप्लीट और formal rendition of national anthem, तो कितना देर लगता है, तो बावन सेकंड। आप लोग देखे होंगे ना नेशनल एंथम ये आपको सिनेमा हॉल में गाने वाला जो था उसको कंपलसरी किया गया था। तो ये सब कौन किया गया था, जुडिशल रिव्यू था कि जुडिशल एक्टिविज्म का एग्जाम्पल था, आप लोग बताइएगा। अभी क्या इसको हटा दिया गया ये बताना है। और जो फर्स्ट और लास्ट लाइन है बीस सेकेंड लिया जाता है उसको गाने में। इस ये फैक्चुअल टॉपिक है, इसको जल्दी से हम लोग कवर कर लेंगे। चलिए यहाँ पे पूछा जा रहा है जो हम लोग का स्टेट एम्बलम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कब एक्सेप्ट किया था, तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। क्या चीज़ था स्टेट एम्बलम, तो सारनाथ का जो आपको अशोक का पिलर है ना वाराणसी में जो है, उसको हम लोग ये आपको राज्य का प्रतीक चिन्ह अपनाए थे। अब देखिए संविधान जो सभा है वो नेशनल फ्लैग राष्ट्रीय झंडा कब एक्सेप्ट करती है, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, ये डेट अलग सा है, ये ध्यान रखिएगा, नहीं तो चौबीस जनवरी छब्बीस जनवरी है और बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस झंडा हम लोग पहले एक्सेप्ट किए हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं फोर्थ सेशन हो रहा था संविधान सभा का। बोला जा रहा है कि design of national flag was adopted by constituent assembly बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, तो सही है। पिंगली वेंकैया के द्वारा डिजाइन किया गया था क्या, और क्या इसमें इक्कीस स्कोप है कि चौबीस स्कोप है, ये बताना है। रेशियो जो है थ्री इस टू टू है कि कौन है, तो देखिए यहाँ पे जो है ना कौन सा करेक्ट है, तो पहला वाला केवल केवल करेक्ट है, ये सब इनकरेक्ट है। लेकिन तीन इस टू थ्री टू दिया जा रहा है, तो अगर दे दिया जाए कि छः सौ इस टू चार सौ, छः सौ सेंटीमीटर और चार सौ सेंटीमीटर, तो ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी स्टैंडर्ड हम लोग का झंडा का साइज नहीं है। आप थ्री इस टू टू में जितना भी बनाइए, तीन मीटर का बना लीजिए, दो मीटर का बना लीजिए, तीन हज़ार मीटर का बना लीजिए, दो हज़ार मीटर का बना लीजिए, या तीन सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर कुछ को भी बना लीजिए। तो ये चीज़ है। बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को चौबीस स्पोक्स है जो वो बनता है ना, उसको बोला जाता है दिल्ली। ये किस डेट को हम लोग का संविधान सभा जो है ना नेशनल फ्लैग को एक्सेप्ट करता है, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। कितना बार हो गया, थ्री टू टू में रहेगा। नेशनल फ्लैग कब अपनाया गया, बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। जो आ गया बार बार उसको हम लोग फास्टली करेंगे। देखिए यहाँ पे पूछा गया है, ये झंडा के बारे में पूछा गया है, नेशनल फ्लैग कोड के बारे में पूछा गया है, जो दो हज़ार में फ्लैग कोड कब आया था, दो हज़ार दो में आया था फ्लैग कोड। अब बोल रहा है कि हम लोग का स्टैंडर्ड साइज है कि छः सौ एम एम इंटू चार सौ एम एम, और तो एम एम में इतना हम लोग का स्टैंडर्ड साइज होगा, मीटर में भी तो हम लोग बनाते हैं, इतना बड़ा बड़ा झंडा आप लोग देखते हैं। आप लोग ये देखिए एग्जाम में कॉमन सेंस नहीं चलता है, आ जाता है आंसर तो, तो बहुत चलता है, लेकिन सोच सकते हैं कि इतना बड़ा बड़ा झंडा आप लोग देखते हैं दिल्ली लाल किला या कहीं पे भी स्कूल वगैरह में फहरा जाए, इतना एम एम का थोड़ा ना रहता है। तो पहला इनकरेक्ट है, पहला इनकरेक्ट है तो बस, बस दूसरा की डायरेक्टली करेक्ट हो जाएगा, थ्री टू टू तो है ही, तो सी आंसर डी आंसर, पहला इनकरेक्ट दूसरा करेक्ट। अगर आप ये थ्री टू टू को देखिएगा तो तीन दूना छः सौ और दो दूना चार सौ, तो फिर इसके लिए कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन दिया गया था, एम एम में है, ये ध्यान रखिएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे, ये पढ़ लीजिएगा आप लोग। देखिए फ्लैग साइज नंबर और डायमेंशन अलग अलग है, तो बहुत सारा है, ऐसा नहीं है कि एक ही है, बहुत सारा स्टैंडर्ड साइज है, वो जो दिया गया तो वो नहीं था, एम एम ए लेकिन है, ये ध्यान रखिएगा, एम एम ए साइज है, लेकिन वो छः सौ गुना क्या दिया गया था, चार सौ, छः सौ गुना चार सौ कहीं पे है, देखिए नहीं है, चार सौ गुना साढ़े चार सौ गुना तीन सौ, नौ सौ गुना छः सौ, ये देनी ध्यान देना है। अब देखिए स्पोक्स कितना है तो चौबीस है। नेशनल एनिमल कौन सा है हम लोग का, तो टाइगर है, शेर नहीं है, यह ध्यान रखिए टाइगर है। टाइगर्स का सबसे ज़्यादा संख्या कहाँ पे है बताना है आपको, क्या एमपी में है क्या? टाइगर का सेंसस जो हुआ था ना अभी कितना हो गया है आप लोगों को ये सब बताना है। एम एस टाइप्स क्या होता है, ये सब इन्वायरमेंट वाला टॉपिक्स है, आप लोग बोलिएगा तो हम लोग इन्वायरमेंट का भी लेकर आएंगे, जिसमें कि हम लोग पूरा आपको मतलब कि घटना चक्र का डिस्कशन कराएंगे, पॉइंटर वगैरह जो भी है, पिक्टोरियल या क्वेश्चन भी कराएंगे। देख सकते हैं पैंथेरा टिग्रिस इसका साइंटिफिक नेम होता है। प्रोजेक्ट टाइगर भी हम लोग चाहे था उन्नीस सौ तिहत्तर में। प्रोजेक्ट डॉल्फिन कब चला था बताइए। नेशनल फ्लावर अपना इंडिया का कमल है, कमल किस पार्टी का आप सिंबल है ये भी बता सकते हैं, इसका देख सकते हैं scientific name. National bird India का कौन सा है, तो ये नेशनल बर्ड जो है आपको पिकॉक, मोर जिसको बोलते हैं हम लोग। आम जो है हम लोग का नेशनल फ्रूट है, बन्यान नेशनल ट्री है। सत्यमेव जयते हम लोग का नेशनल क्या है, मोटो है, जो कि मुंडा उपनिषद से लिया गया है। और देख सकते हैं नेशनल एम्बलम पे इसको दर्शाया भी गया है। लायन कैपिटल अशोका से लिया गया था, सारनाथ वाराणसी से। गंगा रिवर का जो डॉल्फिन है एक्वेटिक एनिमल है, पानी वाला जो है। आपको पता है ना हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है, ये हम लोग डिस्कस किए हैं पहले ही। वो देखिए इंडिया का नेशनल फ्लैग में जो ये व्हील लगाया गया, चक्र क्या बताता है, व्हील जस्टिस को बताता है, न्याय मिले, स्ट्रिप का बात कर रहा है। अशोका चक्र को से अडॉप्ट किया गया था, धम्म चक्र से बताया गया है। चौबीस स्पोक्स है इसमें। तो ये जो चक्र बता रहा है ना, तो ये बोलता है कि चलते रहो और जस्टिस भी मिलेगा। लॉ, व्हील ऑफ लॉ को सिम्बलाइज करता है, मतलब कि ये पहिया है नियम का, ठीक है। इसमें चलते रहो का ऑप्शन भी नहीं है ना, ब्रदरहुड तो नहीं होगा ना, इक्वालिटी का तो बात ही वैसा थोड़ी ना, इक्वालिटी के लिए, फ्रीडम के लिए तो नहीं है। चक्र का मतलब जस्टिस देना। आप लोग बताइएगा जन एक जिंदा पीर किसको बोलते हैं। नेशनल कैलेंडर के बारे में बोला गया। देखिए नेशनल कैलेंडर इंडिया का विक्रम संवत इरा है, बताना है। नेशनल कैलेंडर हम लोग छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अडॉप्ट किया था। सबसे ज़्यादा हम लोग चीज़ छब्बीस जनवरी को एक्सेप्ट किए हैं। दूसरा करेक्ट है क्या, तो देखिए दोनों में से कोई करेक्ट नहीं है। हम लोग का कौन सा है नेशनल कैलेंडर जो है चैत्र माह जो आता है ना वो है, तो ये ध्यान रखना है। बाईस मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को बाद में एक्सेप्ट किए हैं। ये एक मतलब कि यूनिक फैक्ट है, इसको आप लोग देख लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे दोस्तों तो कहाँ तक हो गया, प्रियम्बल हो गया, गवर्नेंस सिस्टम हो गया, नेशनल सिंबल हो गया। अब हम लोग स्टेट यूनियन टेरिटरीज, ये कॉन्स्टिट्यूशन, फंडामेंटल राइट, ये सब डिस्कस करेंगे। ये सब अच्छा अच्छा टॉपिक्स है, आगे डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thanks for watching, all the best.